जिस तरह एक डांस परफॉर्मेंस में डांसर्स के बीच में अगर अच्छा कोऑर्डिनेशन हो तो एक बहुत अच्छा फॉर्म बन सकता है, ठीक उसी तरीके से अगर एटम्स और आयंस के बीच में अच्छा कोऑर्डिनेशन हो तो कुछ बहुत ही यूजफुल coordination compounds बन सकते हैं। हेलो एवरीवन, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे हैं और आज मैं लेकर आई हूँ class twelfth chemistry coordination compounds का वन शॉट वीडियो। हमेशा की तरह खत्म करेंगे इस पूरे लेसन को सिर्फ एक वीडियो में, और इस एक वीडियो को देखने के बाद आपके कॉन्सेप्ट्स होंगे क्रिस्टल क्लियर। तो मैं हूं Roshni from LearnoHub, the free learning platform, जहां पर आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी सब कुछ पढ़ सकते हो absolutely for free at LearnoHub dot com. So तैयार हैं सभी लोग? Let's get started. तो बच्चों, पहला सवाल जो दिमाग में आता है कि coordination compounds होते क्या हैं? तो वेल, coordination compounds जो हैं ये Complex मॉलिक्यूल्स होते हैं। यस, ये Complex ही होते हैं, सिंपल बिल्कुल नहीं होते हैं, राइट। तो ये Complex compounds होते हैं जिसके अंदर हम देखेंगे कि एक मेटल एटम होगा जो या तो न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स या फिर एनायंस यानी कि नेगेटिवली चार्ज्ड आयन के साथ बाउंड होगा, से बॉन्ड बनाया हुआ रहेगा बाय शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो इस तरह के compounds को हम coordination compounds कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर इस coordination compound को ही देख लो। अब इसके स्ट्रक्चर को देखो, किसी भी एंगल से सिंपल लग रहा है, नहीं लग रहा है, Complex ही लग रहा है। इनफैक्ट इस लेसन के अंदर जितने भी स्ट्रक्चर्स आपको दिखेंगे ना, उन स्ट्रक्चर्स को देख देख के डर लगता रहेगा कि भाई कितना Complex है। बट इतना Complex है नहीं, क्योंकि जब आपको बेसिक कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएंगे तब तो सब कुछ ही क्रिस्टल क्लियर है, है ना। तो चलो इस एग्जाम्पल पे फोकस करके देखो, बीच में देखो बैठा हुआ है एक प्यारा सा metal atom which is cobalt in this case. Cobalt के साथ किसने बॉन्ड बना रखे हैं? एक दो तीन चार पाँच छह बॉन्ड बना रखे हैं। किसने? एन एच थ्री ने, अमोनिया ने। अमोनिया क्या है? एक न्यूट्रल मॉलिक्यूल है, राइट। तो कोबाल्ट के साथ एक न्यूट्रल मॉलिक्यूल ने बॉन्ड बना रखा है और ये कैसा बॉन्ड है? गलती से भी मत सोचना कि ये कोवेलेंट बॉन्ड है। ये कोवेलेंट बॉन्ड नहीं है। कोवेलेंट बॉन्ड में म्यूचुअली इलेक्ट्रॉन शेयर करती है दोनों पार्टीज, राइट। यहाँ पर किसी और तरह की शेयरिंग होती है। चलो ये सब तो सीखेंगे धीरे धीरे, लेकिन मैम सबसे पहले तो आप ये बताओ कि हम पढ़े क्यों? जब दिख ही रहे इतने Complex हैं तो हम coordination compounds क्यों पढ़े? क्योंकि बहुत सारे एरियाज में इनके एप्लीकेशंस हैं। अगर हम प्लांट्स की बात करें तो प्लांट्स में क्लोरोफिल क्या होता है? I am sure सबको पता है, राइट। क्लोरोफिल कितना इंपॉर्टेंट होता है। क्लोरोफिल की वजह से ही तो प्लांट्स अपना खाना खुद बना पाते हैं। And do you know, chlorophyll जो है ये एक coordination compound है मैग्नीशियम का। अगर बात करें हीमोग्लोबिन की, हीमोग्लोबिन जो हमारे ब्लड में होता है, अगर बॉडी में हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है तो डॉक्टर्स हमें ढेर सारी दवाइयाँ खिलाते हैं, है ना। हीमोग्लोबिन अगेन एक coordination compound है आयरन का।
अगर बात करें विटामिन बी ट्वेल्व की, जिसकी डेफिशिएंसी भी बहुत तरह की प्रॉब्लम्स क्रिएट करती है, तो विटामिन बी ट्वेल्व अगेन एक coordination compound है कोबाल्ट का। इतना ही नहीं, मेडिसिनल केमिस्ट्री में, you know textile dyeing में, इस तरह के इंडस्ट्रीज़ में भी coordination compounds का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। कई सारे इंडस्ट्रियल कैटलिस्ट्स, कई सारे रीएजेंट्स में भी coordination compounds का यूज पाया जाता है। अब तो कन्विंस्ड हो coordination compounds पढ़ने के लिए। अब coordination compounds के कॉन्सेप्ट को समझाने के लिए मार्केट में कई सारी थ्योरीज आई, जैसे कि Werner's theory, valence bond theory, crystal field theory, molecular orbital theory, ligand field theory, electronic theory. भाई इतनी सारी थ्योरीज, यस, लेकिन फिलहाल इस लेवल पे हम सिर्फ तीन थ्योरीज पढ़ेंगे, ठीक है, Werner theory, valence bond theory and crystal field theory. सबसे पहले बात करेंगे Werner Theory के बारे में। Werner theory of course Alfred Werner के नाम पर यह नाम रखा गया है, जिन्होंने पहली बार कॉम्प्लेक्सेस को फॉर्मुलेट किया था, मतलब कॉम्प्लेक्सेस को फॉर्मूला के तौर पर उन्होंने पहली बार लिखा था, पहली बार उनके स्ट्रक्चर के बारे में इतनी बातें बताई थी। इतना ही नहीं, वर्नर जी ने पहली बार प्राइमरी वैलेंसी और सेकेंडरी वैलेंसी के कॉन्सेप्ट के बारे में बताया। अब आप सोच रहे होंगे वैलेंसी तो पता था, पर प्राइमरी और सेकेंडरी वैलेंसी क्या होता है, चलो देखते हैं। तो चलो कहानी सुनते हैं शुरुआत से कि भाई Alfred Werner ने क्या किया, कैसे किया, है ना। तो वर्नर ने सबसे पहले तो कुछ कॉम्प्लेक्सेस लिए, एक सीरीज ऑफ compounds लिए, जैसे कि कौन से compounds लिए, कोबाल्ट क्लोराइड और अमोनिया के compounds, जैसे कि C O C L three six N H three, C O C L three five N H three, C O C L three four N H three, ठीक है। इस तरह से सीरीज ऑफ compounds लिए। इन compounds के साथ रिएक्ट करवाया एक्सेस ऑफ सिल्वर नाइट्रेट, ठीक है। उन्हें क्या मिला, उन्हें सॉल्यूशन में वाइट प्रेसिपिटेट मिला, किसका, सिल्वर क्लोराइड का। यानी कि इन सब के साथ रिएक्शन होने पे सिल्वर क्लोराइड मिल रहा था, लेकिन कितना सिल्वर क्लोराइड मिल रहा था, दैट वाज लिटिल डिफरेंट. सब जगह सेम सिल्वर क्लोराइड नहीं मिल रहा था। कैसे पता चला वर्नर को? वर्नर ने क्या किया, इन सॉल्यूशंस की कंडक्टिविटी को मेजर किया, ठीक है। उन्होंने नोटिस किया कि पहले केस में कंडक्टिविटी सबसे ज़्यादा थी, उससे कम सेकंड केस में, उससे भी कम थर्ड केस में। कंडक्टिविटी ज़्यादा कब होती है, जब नंबर ऑफ आयंस ज़्यादा होते हैं सॉल्यूशन में, क्योंकि भाई आयंस ही तो कंडक्ट करते हैं। तो इसका तो ये मतलब हुआ कि पहले केस में सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ आयंस है, उससे कम सेकेंड केस में है और उससे भी कम थर्ड केस में है। तो इससे, इस एक्सपेरिमेंट से वर्नर को थोड़ा सा आइडिया लगा और उस आइडिया से वर्नर ने क्या किया, इन सारे compounds को फॉर्मुलेट किया, इन सारे compounds को फॉर्मूला के तरह लिखा। कैसे लिखा?
देखो वर्नर को ये समझ में आया कि भाई देखो मेरा जो कंपाउंड था वो क्या था, C O C L three N H three. अब हम नोटिस कर रहे हैं कि जो प्रोडक्ट आ रहा है वो क्या है, ए जी सी एल, मतलब सिल्वर के साथ इस कंपाउंड का कौन सा वाला पार्ट निकल के जा रहा है, क्लोराइड वाला पार्ट जा रहा है, है ना। मतलब क्लोराइड जो है वो कोबाल्ट को छोड़ के चला जा रहा है सिल्वर के साथ मिलने के लिए, लेकिन एन एच थ्री जो है ये कोबाल्ट को छोड़ के कभी नहीं जा रहा है, है ना। तो इससे वर्नर ने बोला कि अच्छा, तो इसका मतलब अगर मैं इस कंपाउंड को फॉर्मूले के तौर पे लिखूं तो मैं ये कह सकता हूं कि ये जो सारे के सारे एन एच थ्री हैं, जैसे पहले केस के लिए अगर मैं बात करूं तो ये जो छः एन एच थ्री के मॉलिक्यूल्स हैं ये हमेशा हर डिफ़िकल्ट टाइम्स पर भी कोबाल्ट के साथ जुड़े हुए हैं। तो वर्नर ने इनको कैसे फॉर्मुलेट किया, C O N H three whole six, इस पूरे को एक स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर में रखा, ठीक है। छोड़ के कौन जा रहा था, छोड़ के जा रहा था क्लोराइड। तो देखो क्लोराइड को उसने स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर रखा। अब आप पूछोगे कि बट मैम सारे क्लोराइड को तो बाहर नहीं रखा। सारे क्लोराइड को बाहर इसलिए नहीं रखा क्योंकि उसने क्या देखा कि जो नंबर ऑफ आयंस हैं वो भी वैरी कर रहे थे, करेक्ट। जैसे जैसे हम इस सीरीज के पहले केस से दूसरे केस, दूसरे केस से तीसरे केस में जा रहे थे तो हम क्या देख रहे थे कि भाई जो नंबर ऑफ आयंस हैं वो क्या हो रहे हैं, वो कम हो रहे हैं। यानी कि जो number of C L minus हैं जो इस कोबाल्ट को छोड़ के जा रहे हैं वो भी कम हो रहे हैं। इसीलिए अगर तुम इस फॉर्मूले की सीरीज को देखो तो स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर जो सी एल माइनस है वो वन से टू और टू से थ्री जाते जाते कम हो रहे हैं। बात समझ में आई? बात समझ में आई? चूंकि कम हो रहे हैं तो अब अब समझ में आ रहा है कैसे एक्सपेरिमेंट से उन्होंने रिलेट किया। तो इस एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट से रिलेट करते हुए वर्नर पहली बार एक ऐसे साइंटिस्ट थे जिन्होंने इस तरह के कॉम्प्लेक्सेस को फॉर्मुलेट कर डाला, ठीक है। तो यहाँ से हमें दो बातें सीखने को मिली कि इस तरह के जो Complex होते हैं, इस तरह के जो coordination compounds होते हैं, इसके अंदर कुछ ऐसे मॉलिक्यूल्स होते हैं जो इनसे बिल्कुल ऐसे जुड़े होते हैं कि वो उन्हें छोड़ के जाते नहीं हैं, वो आयोनाइज नहीं होते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो ज़रूरत पड़ने पे इन्हें छोड़ के चले जाते हैं, ठीक है। तो जो छोड़ के नहीं जाते हैं वो स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर होते हैं, जो छोड़ के जा सकते हैं वो स्क्वायर ब्रैकेट्स के बाहर होते हैं। और यहीं से शुरू हो जाती है Werner theory of coordination compounds. Werner ने सबसे पहली बात साफ-साफ ये बोल दी थी कि भाई coordination compounds के अंदर जो सेंट्रल मेटल एटम होता है ये दो तरह की वैलेंसी शो करता है, primary valency and secondary valency. Primary valencies क्या होती हैं? प्राइमरी वैलेंसी बेसिकली होता है oxidation number of the metal atom, ठीक है। Oxidation Number बोले तो चार्ज समझ लो, मतलब उस मेटल एटम पे कितना चार्ज है या फिर कितना चार्ज होता अगर हम एज्यूम करें कि वो आयोनाइज कर जाए, ठीक है। तो बोलने का मतलब हुआ कि जो प्राइमरी वैलेंसी है ये कैसी होती है, ये आयोनाइजेबल होती है, राइट। अभी अभी हमने बात करी थी ना कि coordination compounds में कुछ चीज़ें स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर होती हैं जो आसानी से आयोनाइज नहीं करती हैं, कुछ चीज़ें स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर होती हैं जो आयोनाइज कर जाती हैं ज़रूरत पड़ने पे। तो प्राइमरी वैलेंसी जो है ये आयोनाइजेबल होती हैं, मतलब ज़रूरत पड़ने पे ये आयोनाइज कर जाती हैं, ये आयंस के फॉर्म में टूट जाती हैं। For example let us suppose हम अगर इस coordination compound की बात करें K four F E C N whole six, ठीक है। देखो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर क्या है, F E C N whole six, मतलब F E C N whole six कभी भी एक दूसरे को छोड़ के नहीं जाएगा, ये आयोनाइज नहीं करेगा। लेकिन आयोनाइज क्या कर सकता है, के प्लस और बाकी की पूरी चीज माइनस, ये आयोनाइज कर सकता है, राइट right? तो ये क्या हो गया, तो जो आयोनाइजेबल होती है that is the primary valency. तो कभी भी अगर आपको बोला जाए कि भाई मेटल एटम का प्राइमरी वैलेंसी निकालो, इसका मतलब है आपको क्या निकालना है, उस मेटल का Oxidation Number निकालना है। Oxidation Number निकालना तो हम ऑलरेडी सीख चुके हैं क्लास इलेवेंथ में, हालांकि यहाँ भी जब हम प्रैक्टिस करेंगे तो एक बार फिर से रिकैप हो जाएगा। ओके, अब बात करेंगे सेकेंडरी वैलेंसी की। सेकेंडरी वैलेंसी क्या होती है, अब तक तो सबने गेस कर लिया होगा कि भाई जो नॉन आयोनाइजेबल है, यानी कि जो उस स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर है, जैसे कि F E C N whole six इस एग्जाम्पल में, ये दोनों को हम F E plus C N minus में तोड़ नहीं सकते हैं, आयोनाइज नहीं कर सकते हैं। तो secondary valency is non ionizable होती है। सेकेंडरी वैलेंसी जब हम बोलते हैं मेटल एटम का, तो हम किसकी बात करते हैं, हम बात करते हैं उसके Coordination Number की। Coordination Number क्या होता है, वो मेटल एटम कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स बना रहा है, ठीक है। जैसे कि अगर मैं इसी एग्जांपल की बात करूं तो आयरन मेरा सेंट्रल मेटल एटम एटम है, ये कितने कोऑर्डिनेट्स बॉन्ड बना रहा है, देखो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर ये छह सी एन माइनस के साथ बॉन्ड बना रहा है, यानी कि इसका Coordination Number कितना हो गया, सिक्स हो गया, यानी कि इसकी सेकेंडरी वैलेंसी कितनी हो गई, सिक्स हो गई। उसी तरह अगर हम ये दूसरा एग्जाम्पल देखें, यहाँ पर सेंट्रल मेटल एटम क्या है, कोबाल्ट है, ये कितने लोगों से जुड़ा हुआ है, लोगों से मतलब यहाँ पे कितने एमोनिया से जुड़ा हुआ है, छह एमोनिया से जुड़ा हुआ है, यानी कि कोबाल्ट कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स बना रहा है, छह, तो यानी कि कोबाल्ट का Coordination Number कितना हो गया, छह, यानी कि कोबाल्ट की सेकेंडरी वैलेंसी कितनी हो गई, छह। तो यहीं से शुरू हो जाती है कहानी Werner theory of coordination compounds की। तो वर्नर ने साफ साफ एक बात तो कह दी थी कि यार coordination compounds में मेटल्स जो होते हैं ये दो तरह के लिंकेजेस शो करते हैं, primary linkage and secondary linkage. बोले तो दो तरह की वैलेंसी शो करते हैं, primary valency and secondary valency. अगर बात करें प्राइमरी वैलेंसी की, तो प्राइमरी वैलेंसी क्या होता है, मतलब ये होता है मेटल का Oxidation Number. Oxidation Number बोले तो मेटल का चार्ज, चार्ज बोले तो मतलब अगर ये एज्यूम कर लें कि मेटल आयोनाइज कर जाए तो उसके ऊपर कितना चार्ज होगा, that is basically the oxidation number, ठीक है।
ओके, तो जैसा कि हमने पहले भी थोड़ा बहुत डिस्कस किया था कि जो प्राइमरी वैलेंसी होती है ना, ये नॉर्मली आयोनाइजेबल होती है, मतलब ज़रूरत पड़ने पर ये क्या हो जाते हैं, आयंस में टूट जाती हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम एक coordination compound की बात करें, let's say K four F E C N whole six, ठीक है, तो इस कंपाउंड में अगर आप देखो तो स्क्वायर ब्रैकेट्स के बाहर क्या है, पोटेशियम। तो ज़रूरत पड़ने पे ये कैसे आयोनाइज करती है, K प्लस आयन निकल आता है और F E C N whole six minus अलग से निकल आता है, right. So this is ionizable. तो जो आयोनाइजेबल होता है that is basically the primary valency या फिर प्राइमरी लिंकेज, ठीक है। दूसरी तरफ जो स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर होता है वो आयंस के फॉर्म में डिसोशिएट कभी नहीं होता है, and that is where we talk about secondary valency. तो मेटल की जो सेकेंडरी वैलेंसी होती है that is basically the coordination number, मतलब वो जो मेटल है वो दूसरे आयंस या दूसरे मॉलिक्यूल्स के साथ कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स बना रहा है, that tells you the coordination number. जो सेकेंडरी वैलेंसी होती है, सेकेंडरी वैलेंसी हमेशा नॉन आयोनाइजेबल होती है, मतलब चाहे कुछ भी हो जाए, आंधी आ जाए, तूफान आ जाए, बट ये अपने आयन्स, आयंस में डिसोशिएट नहीं करते। तो अगर एग्जाम्पल के तौर पर हम फिर से उसी coordination compound की बात करें, F E C N whole six वाले कंपाउंड की, तो यहाँ पर मेरा सेकेंडरी वैलेंसी कितना है, आयरन का सेकेंडरी वैलेंसी कितना है, देखो ध्यान से, आयरन के साथ स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर कितने लोग जुड़े हुए हैं, 6 सी एन जुड़े हुए हैं, यानी कि इसका Coordination Number या फिर सेकेंडरी वैलेंसी हो जाएगी 6। अगर हम एक और एग्जाम्पल ले लें, इस coordination compound में हमारा सेंट्रल मेटल एटम क्या है, कोबाल्ट। कोबाल्ट के साथ स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर कितने NH3 जुड़े हुए हैं, 6। तो यहाँ पर कोबाल्ट का भी जो सेकेंडरी वैलेंसी हो जाएगा दैट विल बी 6। अब अगर आप बात करो प्राइमरी वैलेंसी की, तो प्राइमरी वैलेंसी हम कैसे निकालते हैं, मेटल के Oxidation Number को निकाल के। Oxidation Number कैसे निकालते हैं ये तो हमने ऑलरेडी क्लास 11th में सीख लिया था, हालांकि अभी भी जब हम कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे तो वहां पर उसका भी एक क्विक रिकैप हो ही जाएगा। यहीं पे वर्नर ने दे दिया अगला concept of coordination polyhedron. Coordination polyhedra किसे कहते हैं हम? वेल, अ, अभी हमने क्या सीखा वर्नर के थ्योरी से कि यार ये जो मेटल है ना, ये सेकेंडरी लिंकेजेस बनाते हैं and that's how they form the coordination bonds, ठीक है। तो ये मेटल एटम अलॉन्ग विथ ये सेकेंडरी लिंकेजेस जो भी चीज़ बनाते हैं उसका एक स्पेसिफिक स्पेशियल अरेंजमेंट होता है। बोलने का मतलब है, let us suppose यहाँ पे एक सेंट्रल मेटल एटम है, ठीक है। अब ये सेंट्रल मेटल एटम लेट्स से चार कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स बना रहा है, मतलब एक बॉन्ड ऐसे, एक ऐसे, एक ऐसे, एक ऐसे, ठीक है। अब ये चार कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स से ये एक स्पेसिफिक स्पेशियल अरेंजमेंट बनाता है। फॉर एग्जांपल एक टेट्राहेड्रल अरेंजमेंट बनाया इसने, राइट। तो वो जो स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर वाला जो पार्ट है, जो सेकेंडरी लिंकेज से बनता है, वो वाले पार्ट का हमेशा एक स्पेसिफिक स्पेशियल अरेंजमेंट होता है, जिसे हम कह सकते हैं कि एक स्पेसिफिक जियोमेट्री होती है, और इसी चीज को हम कहते हैं कोऑर्डिनेशन पॉलीहेड्रन।
ठीक है, अब जैसे जैसे Coordination Number चेंज होगा, जैसे मान लो अगर Central atom जो है ये चार और चीज़ों से जुड़ा हुआ है, लाइक चार कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स बना रहा है, तो यानी कि Coordination Number इसका चार है, तो उस केस में इसका जो स्पेशियल अरेंजमेंट है that is a tetrahedron. Tetra मतलब चार फेसेस वाला स्ट्रक्चर। तो कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर, राइट, जहां पे यहाँ पे बीचों बीच कहीं पे है Central atom और ये Central atom एक बॉन्ड इधर, एक बॉन्ड इधर, एक बॉन्ड इधर और एक बॉन्ड इधर बना रहा है। और ये किस तरह का स्ट्रक्चर है? ये है चार फेसेस वाला स्ट्रक्चर, टेट्राहेड्रन। एक फेस ये, एक फेस ये, एक फेस ये और एक फेस ये, तो total four faces, that is why tetrahedron. ठीक उसी तरीके से एक और पॉलीहेड्रा हो सकता है जिसमें ये मेरा Central atom है और ये इस तरीके से चार कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स बना रहा है, एक बॉन्ड इधर, एक बॉन्ड इधर, एक बॉन्ड इधर, एक बॉन्ड इधर, तो ये एक डिफरेंट स्पेशियल अरेंजमेंट हो गया। तो यहाँ पे मुझे किस तरीके का कोऑर्डिनेशन पॉलीहेड्रन मिल रहा है? स्क्वायर प्लेनर पॉलीहेड्रन। देखो स्क्वायर की तरह दिख रहा है, एक प्लेन में लाई करने वाला एक square, that is square planar. अब वहीं अगर अरेंजमेंट कुछ इस तरीके का हो जहां पर यहाँ बीचों बीच मेरा Central atom है और ये टोटल छह कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है, एक, दो, तीन, चार, पांच और छह, अगर ऐसे छह कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स बना रहा है तो देखो किस तरीके का पॉलीहेड्रन बन रहा है। ऐसा एक पॉलीहेड्रन बन रहा है जिसके टोटल एट फेसेस हैं and that is why it is called octahedron polyhedra. Eight faces कैसे हैं? एक, दो, तीन, चार और ठीक उसी तरीके से नीचे की तरफ एक, दो, तीन, चार, तो टोटल एट फेसेस वाला पॉलीहेड्रन जिसे हम कहते हैं ऑक्टाहेड्रल पॉलीहेड्रन। तो कुल मिला के कहानी कुछ यूं हुई यार, Coordination compounds में जो स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर वाला पार्ट होता है, यानी कि जो पार्ट मेटल और बाकी आयंस या मॉलिक्यूल के बीच में सेकेंडरी लिंकेजेस से बनता है, उसमें क्या होता है? सेकेंडरी लिंकेज का मतलब ही होता है एक definite spatial arrangement. Definite spatial arrangement का मतलब ही होता है एक स्पेसिफिक ज्योमेट्री। और जहां पर हम डेफिनेट अरेंजमेंट की बात कर रहे हैं वहां पर हम किसकी बात कर रहे हैं? डायरेक्शनल बात कर रहे हैं, राइट। मतलब यहाँ पर जो अरेंजमेंट हो रहा है वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में हो रहा है, एक पर्टिकुलर ओरिएंटेशन में हो रहा है, और इसी वजह से हम कहते हैं कि जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स होते हैं ये डायरेक्शनल होते हैं। तो Werner Theory के हिसाब से कुल मिला के हमें ये पता चला कि यार ये जो हमारा coordination compound होता है इसका जो सेकेंडरी लिंकेज वाला पार्ट होता है that basically forms a coordination polyhedron. तो बच्चों कुछ कोऑर्डिनेशन पॉलीहेड्रन के एग्जाम्पल्स की बात करेंगे बाय टेकिंग स्पेसिफिक एग्जाम्पल्स, ठीक है। पहला एग्जाम्पल है C O N H three whole six three plus. तो यहाँ पर देखो हमारा Central मेटल एटम है सी ओ, सी ओ जुड़ा हुआ है छह अमोनिया मॉलिक्यूल से। तो एज्यूम कर लो कि इस पूरे स्ट्रक्चर के बीचों बीच कोबाल्ट है और ये एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः अमोनिया से जुड़ा हुआ है। तो हमें कैसा पॉलीहेड्रन मिलेगा? ऑक्टाहेड्रन, राइट। अब इसी तरह अगर हम दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, C O C L N H three whole five two plus. यहाँ पर आप बोलोगे कि मैम सी ओ जो है ये पाँच एन एच थ्री से जुड़ा हुआ है, बट एक सी एल से भी तो जुड़ा हुआ है, क्योंकि वो एक सी एल जो है वो भी स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर है। तो कुल मिला के पाँच एन एच थ्री और एक सी एल, तो यहाँ पर भी टोटल छः बॉन्ड्स बना रहा है। तो यहाँ पर भी जो स्ट्रक्चर होगा, जो पॉलीहेड्रन होगा, वो कैसा होगा? ऑक्टाहेड्रन। अगर बात करें C O C L two N H three whole four plus की, तो यहाँ पर कोबाल्ट दो क्लोरीन और चार एन एच थ्री से जुड़ा हुआ है। तो कुल मिला के कितने लोगों से जुड़ा हुआ है? छह लोगों से जुड़ा हुआ है। तो Coordination Number यहाँ पे भी सिक्स है, यानी कि जो जियोमेट्री है या जो स्पेशियल अरेंजमेंट है वो यहाँ पर भी कैसा है? ऑक्टाहेड्रन। तो ये जो तीनों एग्जाम्पल्स थे ये तीनों ही कैसे एंटिटीज हैं? ऑक्टाहेड्रल एंटिटीज हैं। अगर बात करें हम N I C O whole four की, तो निकल जुड़ा हुआ है चार सी ओ ग्रुप के साथ, राइट। तो निकल अगर बीचों बीच है तो ये एक दो तीन चार सी ओ के साथ जुड़ा हुआ है, जिससे इसे मिल रहा है इस तरह का टेट्राहेड्रन शेप, राइट। तो ये हो गया टेट्राहेड्रल Entity. अगर हम बात करें P T C L four two minus की, तो यहाँ पे प्लैटिनम Central atom है जो चार क्लोरीन एटम से इस तरीके से जुड़ा हुआ है, राइट। सो इससे मुझे किस तरह का Entity मिल रहा है? स्क्वायर प्लेनर, क्योंकि देखो ये एक प्लेन में है और ये एक स्क्वायर के फॉर्म में है, तो ये किस तरह का, यहाँ पे किस तरह का पॉलीहेड्रन मिल रहा है? स्क्वायर प्लेनर। अब आप शायद सोच रहे होंगे कि हमें एग्जैक्टली पता कैसे चल रहा है कि जो शेप है ये टेट्राहेड्रन होगा या स्क्वायर प्लेनर होगा या ऑक्टाहेड्रन होगा, राइट। फिलहाल तो मैं फॉर्मूले को दिखा के बता रही हूँ कि भाई इतने लोगों से जुड़ा हुआ है तो ये वाला ज्योमेट्री आएगा, बट एग्जैक्टली पता कैसे चल रहा है ये हम सीखेंगे थोड़ी ही देर में, जैसे जैसे हम अलग अलग थ्योरीज की बात करेंगे अबाउट Coordination compounds. तो जैसे ही हम इन कॉम्प्लेक्सेस के बारे में पढ़ना शुरू करते हैं तो एक डाउट ऑटोमेटिकली दिमाग में आने लगता है कि क्या ये Complex आयंस Double सॉल्ट्स की तरह है? Well, not really. Complexes और Double सॉल्ट्स दे दो अलग चीजें हैं, बट ये कंफ्यूजन आता क्यों है? क्योंकि इन दोनों में कुछ सिमिलैरिटीज होती हैं। Double सॉल्ट्स और कॉम्प्लेक्सेस दोनों ही जो है ये बनते हैं by combination of stable compounds in a stoichiometric ratio, ठीक है। इस वजह से दोनों थोड़े सिमिलर लगते हैं, बट ये दोनों डिफरेंट क्यों हैं? पहला डिफरेंस तो ये है कि जो Double सॉल्ट्स होते हैं वो जनरली सॉलिड स्टेट में एग्जिस्ट करते हैं, और दूसरा और मोस्ट इंपॉर्टेंटली जो डिफरेंस है that is this कि Double सॉल्ट्स को अगर हम वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो ये सिंपल आयंस में डिसोशिएट कर जाते हैं। For example let's talk about potash alum, जो कि एक Double सॉल्ट है। इसे अगर हम पानी में डिसॉल्व करते हैं तो हमें potassium ion, aluminium ion, sulphate ion, ये सारी चीज़ें मिल जाती है। क्यों? क्योंकि ये अपने आयंस में आयोनाइज हो जाते हैं, डिसोशिएट कर जाते हैं।
दूसरी तरफ अगर हम कॉम्प्लेक्सेस की बात करें तो जैसा कि हमें पता है कि यार कॉम्प्लेक्सेस में जो है ना, जो अंदर का स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर वाला पार्ट होता है, यानी कि जो सेकेंडरी लिंकेज से जुड़ा हुआ पार्ट होता है, उसको तो भैया आंधी आ जाए, तूफान आ जाए, वो कभी भी डिसोशिएट नहीं करते हैं। जैसे मान लो कि F E C N whole six four minus, इसे अगर हम पानी में डिसॉल्व कर दे, चाहे कितना भी पानी में डिसॉल्व कर दे, कभी भी ऐसा नहीं होगा कि ये आयरन और C N minus, F E plus और सी एन माइनस में डिसोशिएट कर जाए, ऐसा कभी नहीं होगा। यार हमारी ये ह्यूमन बॉडी फंक्शन कैसे करती है ये समझने के लिए सबसे पहले हमें ये समझना होता है कि हमारे ह्यूमन बॉडी में कौन-कौन से बॉडी पार्ट्स होते हैं, राइट। अगर देखा जाए तो जब हम बहुत छोटे होते हैं, मे बी दो तीन साल की उम्र से हमें सिखाया जाता है कि यार हमारी बॉडी में कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं, ये ईयर्स हैं, ये आईज है, ये नोज है, माउथ है, वगैरह वगैरह, राइट। उसके बाद धीरे धीरे एज we grow हमें धीरे धीरे सिखाया जाता है कि इन पार्ट्स का फंक्शन क्या होता है, and then gradually we learn कि हमारा ओवरऑल पूरा बॉडी फंक्शन करता कैसे है। ठीक उसी तरीके से कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री की भाई शुरुआत हो रही है, पहली बार शुरुआत कर रहे हो आप पढ़ना कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री, जिसके अंदर अभी हम सिर्फ coordination compounds को देख रहे हैं। तो सबसे पहले हमें क्या देखना होगा, एक coordination compound के बॉडी पार्ट्स। एग्जैक्टली। तो यहाँ पर हम coordination compounds के डिफरेंट पार्ट्स के बारे में बात करेंगे, जैसे कि सेंट्रल मेटल एटम क्या होता है, जैसे कि लिगैंड क्या होता है, Coordination Number क्या होता है, Coordination Entity क्या होता है, Denticity क्या होता है, oxidation number of central atom क्या होता है, Homoleptic एंड Heteroleptic complexes क्या होते हैं। जब ये सारी बातें हम ठीक से समझ जाएंगे तब एटलीस्ट हम एक बेसिक चीज समझ जाएंगे अबाउट द coordination compounds, जो हमें फर्दर स्टडी करने में मदद करेगा। तो सबसे पहले हम इस डिस्कशन की शुरुआत करेंगे with coordination entity. Coordination entity क्या होता है? जो हमारा सेंट्रल मेटल एटम होता है वो और उसे सराउंड करने वाले जो भी आयंस या मॉलिक्यूल्स होते हैं, इनको एक साथ में कहा जाता है Coordination Entity. एग्जाम्पल देखते हैं। Let us suppose हमारे पास एक coordination compound है C O C L three N H three whole three. तो यहाँ पर मेरा Central atom क्या है, सी ओ यानी कि कोबाल्ट। कोबाल्ट के साथ क्या क्या जुड़ा हुआ है, तीन सी एल जुड़ा हुआ है और तीन एन एच थ्री जुड़ा हुआ है, राइट। तो ये पूरा एक Coordination Entity है। अगर बात करें N आई सी ओ होल फोर की, तो निकल Central atom है जो सराउंडेड है चार सी ओ से, और this entire thing is a coordination entity. अब आपके लिए एक सवाल, let us suppose हमारे पास एक coordination compound है K four F E C N whole six, तो यहां पर Coordination Entity कौन सा है, सोच के बताओ। Central atom क्या है, Fe यानी कि आयरन, और आयरन किससे सराउंडेड है, सी एन होल सिक्स, मतलब छह सी एन से सराउंडेड है, जो कि स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर हमें दिख रहे हैं, and this whole thing is a coordination entity. अगला नंबर है सेंट्रल मेटल एटम या फिर सेंट्रल मेटल आयन। ये क्या होता है, जैसा कि हमने सीखा अभी Coordination Entity के अंदर जिस एटम या आयन से ये सारे चीज़ें जुड़ी होती हैं, ये सारे आयन्स या मॉलिक्यूल्स जिस पर्टिकुलर एटम या आयन को सराउंड करती है, उसे हम कहते हैं Central atom या Central ion. ठीक है, एग्जाम्पल देखते हैं। C O C L N H three whole five two plus, यहाँ पर मेरा Central atom क्या होगा? कोबाल्ट, क्योंकि कोबाल्ट को कौन-कौन सराउंड किया हुआ है? एक Cl और पांच NH3 cobalt को सराउंड किया हुआ है, तो कोबाल्ट यहाँ पे Central atom है। अगर बात करें F E C N whole six three minus की, तो यहाँ पर मेरा Central atom है Fe, जिसको किसने सराउंड किया हुआ है? इतने सारे Cn ने। तो ये क्या हो गया? ये हो गया हमारा Fe, हो गया हमारा Central atom. ठीक है, अब जब हम Central atom की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर मैं बताने वाली हूँ एक सुपर डुपर इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, तो सभी लोग अपना पूरा का पूरा फोकस समझ लो इस बात पर। ठीक है, कुछ टाइम पहले मैंने ये बोला था कि यार coordination compounds के अंदर ये जो बॉन्ड्स बने होते हैं ना सेंट्रल मेटल एटम और उसके सराउंडिंग आयंस या मॉलिक्यूल्स के बीच में, वो एग्जैक्टली कोवेलेंट बॉन्ड नहीं होता है। वो जो बॉन्ड होता है उसे हम कहते हैं कोऑर्डिनेट बॉन्ड, और उसकी एक खास बात होती है। ठीक है, तो अभी मैं वही खास बात बताने वाली हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले तो याद कर लेते हैं कि नॉर्मल कोवेलेंट बॉन्ड में क्या हुआ करता था कि जैसे दो एटम होते हैं, मैंने बोला मैं एक एटम हूँ, सामने एक और एटम है, मैंने बोला कि यार एक इलेक्ट्रॉन मैं देता हूँ, एक इलेक्ट्रॉन तुम दो, और उसके बाद ये जो दो इलेक्ट्रॉन्स है ना, ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स हम दोनों शेयर करेंगे। ठीक है, तो ऐसे बनता था कोवेलेंट बॉन्ड। ठीक है, एक दूसरा सिनेरियो होता था जहां पर मेरे पास इलेक्ट्रॉन देने के लिए नहीं है, मुझे एक इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है, सामने वाले के पास एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है, तो वो सोच रहा है कि यार कैसे मैं इस इलेक्ट्रॉन को किसी को दे दूं। वैसे सिचुएशन में क्या होता था, सामने वाला मुझे एक इलेक्ट्रॉन दे देता था, तो यहाँ पे ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन से बनता था आयोनिक बॉन्ड या फिर इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड। ठीक है, यहाँ पर कोऑर्डिनेट बॉन्ड में क्या होता है अलग, देखो कोऑर्डिनेट बॉन्ड में कुछ ऐसा होता है कि बनता तो एक कोवेलेंट बॉन्ड ही है, मतलब दोनों के बीच में इलेक्ट्रॉन शेयर होता है, लेकिन दोनों इक्वली कंट्रीब्यूट नहीं करते। जैसे कोवेलेंट बॉन्ड के केस में क्या होता है कि मैंने एक दिया, तूने एक दिया और हमारा बॉन्ड बना। यहाँ वैसा नहीं होता है, यहाँ पे ऐसा होता है कि मैं कुछ नहीं दूंगी, दोनों इलेक्ट्रॉन तुम ही दोगे और उसके बाद वो जो दो इलेक्ट्रॉन से बॉन्ड बनेगा वो हम दोनों शेयर करेंगे। ठीक है, तो इसे हम कहते हैं कोऑर्डिनेट बॉन्ड। तो इसका मतलब इन coordination compounds में जो हमारा सेंट्रल मेटल एटम होता है वो क्या करता है, वो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है, वो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है, मतलब वो देता कुछ नहीं है, वो सिर्फ क्या करता है, वो सिर्फ जो इलेक्ट्रॉन सामने वाला देता है उन इलेक्ट्रॉन से, मतलब सामने वाला दोनों इलेक्ट्रॉन देता है, जिससे इनके बीच में कोवेलेंट बॉन्ड बनता है।
ठीक है, तो यानी कि जो सेंट्रल मेटल एटम है coordination compounds में, ये किसकी तरह बिहेव करते हैं? ये लुईस एसिड्स की तरह बिहेव करते हैं। क्यों? क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन्स लेते हैं, देते नहीं। और बच्चों इस कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ लो, तभी आपको समझ में आएगा कि how is coordinate bond different from covalent bond. अगला नंबर है Ligands का। Ligands क्या होते हैं? अब Coordination Entity के अंदर Central atom से जुड़े हुए जो आयंस या मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको हम कहते हैं Ligands. ठीक है, अब Ligands जो है ये सिंपल आयंस हो सकते हैं, जैसे कि Cl माइनस, ठीक है, Cl माइनस हो सकता है लिगैंड। लिगैंड जो है ये न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स भी हो सकते हैं, जैसे कि NH3, जैसे कि H2O, ये सारे न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स हैं। ओके, लिगैंड जो है ये थोड़े से बड़े मॉलिक्यूल्स भी हो सकते हैं, जैसे कि ethane one two diamine N H two C H two C H two N H two. देखो थोड़ा बड़ा मॉलिक्यूल है but still this can be a ligand. Ligand जो है ये मैक्रो मॉलिक्यूल्स भी हो सकते हैं, जैसे कि प्रोटीन्स, इतने बड़े भी हो सकते हैं Ligands. एग्जाम्पल के तौर पर let's say we talk about this coordination compound C O N H three whole six three plus. यहाँ पे क्या हो रहा है, Central atom क्या है, सी ओ यानी कि कोबाल्ट। कोबाल्ट से क्या जुड़ा हुआ है यहाँ पर बताओ, NH3, तो यानी कि अमोनिया यहाँ पर क्या है, लिगैंड। तो बच्चों अब ये जो लिगैंड है इन्हें क्या करना है, इन्हें मेटल के साथ बॉन्ड बनाना है। ठीक है, जैसा कि मैंने बताया कि जो सेंट्रल मेटल एटम है ये क्या है, ये लुईस एसिड्स हैं, यानी कि इन्हें इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करना है। तो इसका मतलब अगर लिगैंड को इस मेटल एटम के साथ बॉन्ड बनाना है तो लिगैंड को इलेक्ट्रॉन देना पड़ेगा, डोनेट करना पड़ेगा। तो इसका मतलब लिगैंड के अंदर कोई ना कोई ऐसा एटम होना चाहिए जो डोनर हो, है ना। तो लिगैंड के अंदर डोनर एटम्स का होना जरूरी है। ठीक है, अब Ligands में डोनर एटम एक हो सकता है, एक से अधिक भी हो सकता है। बेस्ड ऑन that हम Ligands को कई कैटेगरीज में कैटेगराइज कर सकते हैं। जैसे कि पहला होता है यूनिडेंटेट लिगैंड या फिर मोनोडेंटेट लिगैंड। यूनि या फिर मोनो का मतलब होता है वन। ये वैसे Ligands हैं जिसके अंदर एक ही डोनर एटम होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें Cl माइनस की, तो Cl माइनस में जो क्लोरीन है ना, उसी के पास एक्स्ट्रा पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है जो वो दान में देता है। ठीक है, अगर हम बात करें H2O की, वाटर की, तो H2O में ऑक्सीजन के पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो वो दान में देता है। अगर हम बात करें लेट्स से NH3 की, तो NH3 में नाइट्रोजन के पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो वो दान में दे सकता है, राइट। तो इन सारे एग्जाम्पल्स में हम देखते हैं कि जो मेरा लिगैंड है, अब जैसे अमोनिया है, उसमें है तो नाइट्रोजन एटम्स भी और हाइड्रोजन एटम्स भी, बट डोनर एटम्स कौन है, सिर्फ नाइट्रोजन। तो इन सारे एग्जाम्पल्स में सिर्फ एक ही डोनर एटम है, इसीलिए ये सारे यूनिडेंटेट या फिर मोनोडेंटेट Ligands हैं।
दूसरा टाइप ऑफ लिगैंड होता है बाईडेंटेट या फिर डाईडेंटेट। बाई या डाई दोनों का ही मतलब होता है टू। ऐसे Ligands में दो डोनर एटम्स होते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें ऑक्सैलेट आयन की, C two O four two minus, इसके स्ट्रक्चर को अगर आप ध्यान से देखो तो इसके पास दो ऑक्सीजन एटम्स हैं जो डोनर एटम्स की तरह बिहेव कर सकते हैं, राइट। तो इसीलिए ये है बाईडेंटेट। अब देखो ये जो डेंटेट वर्ड है ना, डेंटेट को आप ऐसे याद रखो, डेंटेट से डेंटिस्ट याद रहेगा, डेंटिस्ट से दांत याद रहेंगे, राइट। मतलब इन Ligands के पास दो दांत हैं, दो दांत से ये किसी को पकड़ सकते हैं, किसी मेटल के साथ बॉन्ड बना सकते हैं, ऐसे याद रखो, ज़्यादा अच्छे से याद रहेगा, ठीक है। तो बाइडेंटेट Ligands की अगर हम बात करें, यहाँ पर हम एक और एग्जांपल ले सकते हैं ethane one two diamine. Ethane one two diamine के स्ट्रक्चर को अगर आप देखो तो यहाँ पर अगेन दो नाइट्रोजन एटम्स हैं जो डोनर एटम की तरह बिहेव कर सकते हैं, ठीक है। अब तीसरा कैटेगरी होता है पॉलीडेंटेट Ligands. नाम से ही पता चल रहा है पॉली मतलब मेनी, तो ये वैसे Ligands हैं जिनमें दो से भी अधिक जो है डोनर एटम्स होते हैं। एक एग्जाम्पल है EDTA, जिसका फुल फॉर्म होता है इथिलीन डाइएमीन टेट्रा एसिटेट आयन, ठीक है। इसके स्ट्रक्चर को अगर आप देखो तो इसमें दो नाइट्रोजन और चार ऑक्सीजन एटम्स होते हैं जो डोनर की तरह बिहेव कर सकते हैं, राइट। तो यानी कि ये किस तरह का लिगेंड हुआ, इसके अंदर टोटल चार प्लस दो, टोटल छः ऐसे ही डोनर एटम्स हैं, यानी कि this is to be more specific a hexadentate ligand. तो ऐसा कह सकते हैं कि इसे बॉन्ड बनाना होगा ना तो इसके पास छह दांत के ऑप्शंस हैं, राइट। तो छह इसके पास six dentate, that's why hexadentate ligand. बात करेंगे अब एक स्पेशल टाइप ऑफ लिगैंड के बारे में जिसे कहा जाता है एम्बीडेंटेट लिगैंड। एम्बीडेंटेट क्या हो सकता है? एम्बीडेक्स्ट्रस सुना है कभी? एम्बीडेक्स्ट्रस ये एक वर्ड होता है, ये उनके लिए यूज किया जाता है जो अपने राइट हैंड और लेफ्ट हैंड दोनों हाथों से लिख सकते हैं। ये वर्ड किस लिए बताया? ताकि एक आपकी मेमोरी टिप रहेगी to remember what is ambidentate ligand. तो देखो अभी तक जब हम बाइडेंटेट लिगैंड की बात कर रहे थे तो हम कह रहे थे कि भाई ऐसा लिगैंड है जिसमें दो डोनर एटम्स हो, बट क्या आपने ध्यान दिया था, चाहे हम ऑक्सैलेट आयन की बात करते तो वहां पर क्या था, दोनों डोनर एटम ऑक्सीजन थे। अगर हम इथेन वन टू डाई अमीन की बात करें तो वहां पर दोनों डोनर एटम्स क्या थे, नाइट्रोजन थे। बट एम्बीडेंटेट लिगैंड में हम ऐसे लिगैंड की बात करेंगे जिसके अंदर दो डिफरेंट डोनर एटम्स होंगे। एग्जैक्टली इसीलिए मैंने बोला था राइट हैंड से भी लिख सकते हो और लेफ्ट हैंड से भी लिख सकते हो, दोनों डिफरेंट हाथों से आप लिख सकते हो। वैसा ही कुछ यहाँ पे होता है, एम्बीडेंटेट लिगैंड में दो डिफरेंट डोनर एटम्स होते हैं और दोनों केपेबल होते हैं कि वो सेंट्रल मेटल एटम के साथ बॉन्ड बना सके, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पर देखते हैं, एक एग्जाम्पल है S C N minus ions का।
ठीक है, तो ये जो आयंस होते हैं इसमें देखो सल्फर एटम जो है ना, इसके पास भी एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो ये डोनर एटम की तरह बिहेव करके बॉन्ड बना सकता है मेटल के साथ। जो नाइट्रोजन है इसके पास भी एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन होते हैं जिससे वो मेटल एटम के साथ बॉन्ड बना सकता है। ठीक है, अगर S C N minus metal atom के साथ सल्फर के थ्रू बॉन्ड बनाता है तो बनता है थायोसायानेट। अगर S C N minus nitrogen के थ्रू मेटल के साथ बॉन्ड बनाता है तो हमें मिलता है आइसोथायोसायानेट, राइट। तो देखो चूंकि दो डिफरेंट एटम्स के थ्रू बॉन्ड बन रहा है तो हमें जो प्रोडक्ट मिल रहा है वो कंप्लीटली डिफरेंट है। इसी तरीके से अगर हम बात करें एन ओ टू माइनस की, तो यहाँ पे नाइट्रोजन भी डोनर एटम की तरह बिहेव कर सकता है और ऑक्सीजन भी डोनर एटम की तरह बिहेव कर सकता है। और देखो जब नाइट्रोजन के थ्रू बॉन्ड बनेगा तो कैसा होगा और जब ऑक्सीजन के थ्रू बॉन्ड बनेगा तो कैसा होगा, राइट। तो ये होते हैं एम्बिडेंटेट लिगैंड। एक और स्पेशल टाइप ऑफ लिगैंड जिसे हम कहते हैं कीलेट Ligands. कीलेट Ligands ये क्या होते हैं? कई बार ऐसा होता है कि जो बाइडेंटेट Ligands हैं या पॉलीडेंटेट Ligands हैं, इनके जो मल्टीपल, जो दो या दो से अधिक जो डोनर एटम्स होते हैं, ये at the same time simultaneously central metal atom के साथ बॉन्ड बनाते हैं। तो इस तरह के Ligands को हम कहते हैं कीलेट Ligands, और इससे जो कॉम्प्लेक्सेस बनते हैं उन्हें हम कहते हैं Chelate complexes. ठीक है, समझ में आया कैसे बनते हैं ये? नहीं समझ में आया, एक एग्जाम्पल लेते हैं। ठीक है, हम एग्जाम्पल लेंगे ethylene di amine cadmium complex का। ठीक है, तो कैडमियम यहाँ पर मेरा सेंट्रल मेटल एटम है और इथिलीन डाई एमीन जो है ये क्या है, लिगैंड है। इथिलीन डाई एमीन को अगर हम याद कर लें तो उसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है जिसमें दो नाइट्रोजन डोनर एटम्स की तरह बिहेव करते हैं। अब इस Complex को बनाने के समय क्या होता है कि ये दोनों नाइट्रोजन जो है उसी सेम सेंट्रल मेटल एटम यानी कि कैडमियम के साथ at the same time bond बनाते हैं, राइट। मतलब कैडमियम को दोनों नाइट्रोजन ने पकड़ लिया है, है ना। तो इससे कहते हैं हम Chelate complex. जब दोनों डोनर एटम्स एक ही साथ उसी मेटल एटम में at the same time bond बनाए तो उसे कहते हैं हम कीलेट लिगैंड, और ऐसे Complex को हम कहते हैं Chelate complex. Chelate complex की खास बात ये होती है कि ये Complex की स्टेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा होती है। क्यों ज़्यादा होती है? लॉजिकली सोच के देखो, इस तरह के कॉम्प्लेक्सेस में दो या दो से अधिक दांतों से मेटल एटम को पकड़ लिया गया है, तो ऑब्वियस सी बात है कि यार मेटल एटम के साथ ये जो Ligands हैं ये काफ़ी फर्मली अटैच्ड है। अब चूंकि इतने फर्मली अटैच्ड हैं तो ऑब्वियसली इसकी स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। शायद आपको क्यूरियोसिटी होगी कि यार इसे कीलेट कंपाउंड क्यों कहते हैं या फिर कीलेट वर्ड आया कहाँ से? वेल, तो ये कीलेट वर्ड आया है एक ग्रीक वर्ड कीले से, जिसका मतलब होता है क्लॉ।
आ, कभी लॉबस्टर या क्रैब देखा है? क्रैब के जो क्लॉज होते हैं ना, वो कैसे चीज़ों को पकड़ते हैं, ऐसे करके मल्टीपल क्लॉज से वो एक चीज़ को यूं पकड़ता है, राइट, ग्रैब करता है बेसिकली। तो Chelate complexes में भी कुछ ऐसा ही होता है कि एक लाइगेंड होता है जिसके दो या दो से अधिक दांत होते हैं और उन सारे दांतों से वो एक मेटल एटम के साथ जुड़ता है। That's why the name chelate complexes. तो बच्चों अभी अभी हमने मोनोडेंटेड, बाइडेंटेड, पॉलीडेंटेड Ligands के बारे में बातें की, राइट। तो जब हम इस तरह के Ligands के बारे में बातें करते हैं तो यहाँ पर एक terms आता है जिसे हम कहते हैं Denticity. Denticity क्या है? Denticity बेसिकली बताता है कि कितने नंबर ऑफ डोनर एटम्स के हेल्प से जो लिगैंड है वो मेटल के साथ बॉन्ड बना रहा है। जैसे कि अगर हम एक मोनोडेंटेड लिगैंड की बात कर रहे हैं तो वहां पर Denticity है वन, अगर हम बाइडेंटेड लिगैंड की बात कर रहे हैं तो वहां पर Denticity है टू, अगर हम ट्राइडेंटेड लिगैंड की बात करें तो Denticity थ्री, हेक्साडेंटेड लिगैंड में Denticity है six, right, and so on. अगला नंबर है समझने का Coordination Number. हालांकि कोऑर्डिनेशन के नंबर के बारे में हल्का फुल्का डिस्कस मैंने पहले भी किया था, लेकिन चलो अब इसे डिटेल में देखते हैं। Coordination Number का मतलब होता है कि हमारा मेटल एटम जो है, जो हमारा Central atom है, वो लिगैंड के कितने डोनर एटम्स के साथ डायरेक्टली कनेक्टेड है। मतलब वो Ligands के डोनर एटम्स के साथ कितने सिग्मा बॉन्ड्स बना रहा है basically, that is the coordination number. ठीक है, एग्जाम्पल से समझते हैं। Let us से P T C L six two minus, यहाँ पे Central atom क्या है? P T यानी कि प्लैटिनम। प्लैटिनम से डायरेक्टली कितने Ligands अटैच्ड हैं? छह Ligands, छह C L minus attached है, तो Coordination Number हो गया six. N I N H three whole four two plus, यहाँ पे सेंट्रल मेटल एटम है निकल, निकल से कितने Ligands अटैच्ड हैं? चार एन एच थ्री अटैच्ड हैं, तो Coordination Number हो गया फोर। अगर बात करें F E C two O four whole three three minus की, तो यहाँ पे सेंट्रल मेटल एटम क्या है? एफ ई यानी कि आयरन। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि यहाँ Coordination Number कितना होगा, बहुत से बच्चे फटाक से इस फॉर्मूले को देखते हुए कहेंगे कि अच्छा ये तीन सी टू ओ फोर से अटैच्ड है तो Coordination Number थ्री, और जैसे ही आप ऐसा बोलोगे आपका आंसर गलत हो जाएगा। गलत क्यों होगा? थोड़ा ध्यान से सोचो। सी टू ओ फोर क्या होता है? Oxalate ion. C two O four का स्ट्रक्चर ऐसा होता है। सी टू ओ फोर कैसा लिगैंड होता है? बाइडेंटेट लिगैंड। इसके अंदर ऑक्सीजन, दो ऑक्सीजन एटम्स डोनर एटम्स की तरह बिहेव करते हैं। ठीक है, अब इस Complex के स्ट्रक्चर को अगर हम देखें, आयरन के साथ जुड़ा हुआ तो है तीन ऑक्सैलेट आयन, बट एक एक ऑक्सैलेट आयन में दो दो डोनर एटम्स हैं, तो एक एक ऑक्सैलेट आयन में दो दो डोनर एटम्स के साथ जो मेटल एटम है वो दो दो सिग्मा बॉन्ड्स बना रहा है, राइट। तो कुल मिला के जो आयरन है उससे कितने सिग्मा बॉन्ड्स बने हैं, कितने डोनर एटम्स के साथ बॉन्ड बने हैं? छः।
राइट। तो इसीलिए the coordination number is 6। तो इसीलिए Coordination Number फाइंड आउट करने के लिए आपको ये देखना पड़ेगा कि सेंट्रल मेटल एटम कितने सिग्मा बॉन्ड्स बना रहा है with how many donor atoms. So the focus is not on the number of ligands, the focus is on the number of donor atoms of the ligands. ठीक है, एक एग्जाम्पल और लेंगे, लेट्स से C O E N whole three three plus. यहाँ पर ये ई एन क्या है, ई एन शॉर्ट फॉर्म है इथेन वन टू डाईअमीन का, ठीक है। तो यहाँ पर कोबाल्ट ऑब्वियसली मेरा सेंट्रल मेटल एटम है, ई एन मेरा लिगैंड है, लेकिन ई एन अगेन कैसा लिगैंड है, बाइडेंटेड लिगैंड है, राइट। इथेन वन टू डाईअमीन में दो नाइट्रोजन एटम्स डोनर एटम्स की तरह बिहेव कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी जो मेरा कोबाल्ट है इससे तीन ई एन कनेक्टेड है, तीन Ligands कनेक्टेड है, बट हर एक लिगैंड के दो डोनर एटम्स इस, इसके सेंट्रल मेटल एटम के साथ सिग्मा बॉन्ड्स बना रहे हैं। तो यानी कि टोटल कितने बॉन्ड्स बन रहे हैं डोनर एटम्स के साथ, 6। So the coordination number is 6। अब बात करेंगे हम Coordination sphere की। Coordination sphere क्या होता है? जो हमारा सेंट्रल मेटल एटम या आयन होता है और जो Ligands उसके साथ अटैच्ड होते हैं, इनको कलेक्टिवली हम Coordination sphere कहते हैं। इनफैक्ट शॉर्ट तरीके से समझने के लिए जो Coordination compounds के स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर रहने वाला पूरा सामान होता है उसे कलेक्टिवली कहा जाता है Coordination sphere, ठीक है। उसके बाहर जो आयोनाइजेबल पार्ट रहता है उसे हम कहते हैं काउंटर आयंस, ठीक है। Example K four F E C N whole six, इसमें देखो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर क्या है, F E C N whole six, यानी कि एफ ई और सी एन आयोनाइज कभी नहीं होते हैं, राइट। तो ये F E C N whole six जो है this is the coordination sphere. इसमें सेंट्रल मेटल एटम क्या है, एफ ई, और लिगैंड क्या है, सी एन माइनस, ठीक है, ओके। जो आयोनाइजेबल पार्ट है वो क्या है, पोटेशियम आयन। मतलब अगर इसको आयोनाइज करने को बोला जाए तो ये K प्लस और F E C N whole six minus ऐसे आयोनाइज करेंगे। तो ये K प्लस यहाँ पर जो है, जो पोटेशियम यहाँ पर है, that is called the counter ion. Next in queue is oxidation number of the central atom, ठीक है। Oxidation number of the central atom basically क्या होता है, सेंट्रल एटम की प्राइमरी वैलेंसी। तो ये होता क्या है, ये होता है कि सेंट्रल एटम में कितना चार्ज होगा अगर हम एज्यूम करें कि हम सारे Ligands को रिमूव कर दें। मतलब सेंट्रल एटम से अटैच्ड होते हैं Ligands, राइट। एज्यूम करो Ligands उन्हें छोड़ के कहीं नहीं जाने वाले, एज्यूम करो कि अगर इन Ligands को हटा दिया जाए अलॉन्ग विद द इलेक्ट्रॉन्स जो Ligands ने सेंट्रल एटम को दिया था, तो सेंट्रल एटम के ऊपर कितना चार्ज होगा, उसे हम कहते हैं oxidation number of the central atom, ठीक है। एग्जाम्पल ले, लेट अस सपोज हमारे पास एक Complex है C U C N whole four three minus, ठीक है। तो हम क्या नोटिस करते हैं यहाँ पर जो सी एन होता है, right, C N minus, C N में हमेशा माइनस वन चार्ज होता है, राइट। तो यहाँ पर सी एन कितने हैं, होल फोर, यानी कि टोटल चार सी एन है। तो यानी कि ये टोटल सी एन वाले यूनिट में टोटल चार्ज कितना होगा, माइनस फोर, ठीक है।
अच्छा, कॉपर हमारा Central atom है और इसका Oxidation Number हम निकाल रहे हैं, तो हम मान लेते हैं कि कॉपर का Oxidation Number है एक्स, ठीक है। तो टोटल कॉपर और सी एन का टोटल चार्ज कितना होगा, x plus minus four, and this should be equal to how much, जितना इस नेट Complex का चार्ज है जो कि यहाँ पे दिया हुआ है एज माइनस थ्री, ठीक है। तो हो जाएगा x plus minus four is equal to minus three. तो यहाँ से अगर हम x की वैल्यू निकालें तो x is equal to plus one. तो प्लस वन क्या है, plus one is the oxidation number of copper. तो यहाँ पे Central atom का Oxidation Number प्लस वन है। तो इसे हम डिनोट कैसे करते हैं, हम लिखेंगे कॉपर यानी कि सी you, first bracket के अंदर हम रोमन न्यूमेरल में लिखेंगे वन, क्योंकि कॉपर का चार्ज कितना है प्लस वन, तो इसीलिए इसे हम रोमन न्यूमेरल में वन लिखेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम डिनोट करते हैं the oxidation number of central atom. Let me tell you बच्चों, this is super duper important. आपको Oxidation Number निकालना बिल्कुल आना चाहिए, क्योंकि आगे जाके जैसे जैसे हम इस लेसन के और आगे के कॉन्सेप्ट्स पढ़ेंगे, हर जगह Central atom का Oxidation Number निकालना will be like the first step. तो अगर आपको वही नहीं आता है तो आगे की चीज़ों में तो आप वैसे ही फंस जाओगे, राइट। तो I would advise कि अभी जब आपने ये समझा है अभी अभी, तो दो चार एग्जाम्पल्स और लो और Central atom का Oxidation Number कैलकुलेट करने का कोशिश करो। तो coordination compounds के जो बॉडी पार्ट्स हम पढ़ रहे थे ना, तो करीब करीब हमने सारे बॉडी पार्ट्स कवर कर लिए हैं। So right now we will be discussing the last small topic which is homoleptic and heteroleptic complexes. Homo मतलब होता है सेम, हेटेरो मतलब होता है डिफरेंट। Homoleptic Complex वैसे Complex जहां पर हमारा जो सेंट्रल मेटल एटम होता है वो सेम तरह के डोनर ग्रुप्स से अटैच्ड होते हैं। मतलब जैसे C O N H three whole six three plus, यहाँ पे सेंट्रल मेटल एटम है कोबाल्ट यानी कि सी ओ, ये जितने भी डोनर एटम्स से अटैच्ड है they are all ammonia, they are all same. तो ये कैसा Complex है, Homoleptic Complex. दूसरी तरफ Heteroleptic Complex में क्या होगा, जो सेंट्रल मेटल एटम होगा ये सारे जो डोनर ग्रुप से अटैच्ड होंगे सारे सेम नहीं होंगे, कुछ अलग भी होंगे, that is heteroleptic. For example C O N H three whole four C L two plus, यहाँ पे देखो कोबाल्ट हमारा Central atom है, कोबाल्ट चार एन एच थ्री से अटैच्ड है और दो सी एल से अटैच्ड है, तो यानी कि डिफरेंट डिफरेंट डोनर ग्रुप से अटैच्ड है, तो ये हो गया Heteroleptic Complex. अ, बच्चों कभी सोचा है कि अगर आपके और आपके दोस्तों का कोई नाम ही नहीं होता तो कैसा होता, कितना इनकन्वीनियंट हो जाता है, राइट। लाइक आपको किसी दोस्त को बुलाना है तो ए सुनो, ओ सुनो, ऐसे करके आप कितने दोस्तों को बुला लेते हैं। अगर एट अ टाइम आपके पांच दोस्त आपके आसपास हैं तो addressing them would have been so difficult, right. एक टीचर के लिए क्लास में जहां पचास बच्चे हैं उन्हें बुलाना कितना मुश्किल हो जाएगा अगर उनके नाम ही ना हो। So naming is very important. तो भाई जिस तरह से बच्चों का नेमिंग ज़रूरी है वैसे ही coordination compounds का नामकरण भी बहुत ज़रूरी है। और जहां बात आती है नामकरण की वहां आ जाता है IUPAC, International Union of Pure and Applied Chemistry.
तो बच्चों इस सेक्शन में हम सीखेंगे कि कैसे हम coordination compounds का नेमिंग करते हैं और इस दौरान हम दो चीज़ें सीखेंगे। अगर हमारे पास एक फॉर्मूला या स्ट्रक्चर दिया हुआ है तो उसका नाम कैसे लिखेंगे, अगर हमारे पास एक नाम दिया हुआ है तो उसका स्ट्रक्चर कैसे बनाएंगे। तो बच्चों चलो अब सीखते हैं नॉमेनक्लेचर के कुछ रूल्स, मतलब नेम, मतलब नामकरण करने के कुछ तौर तरीके हैं जिन्हें फॉलो करके ही हम किसी भी स्ट्रक्चर का नामकरण कर सकेंगे। ठीक है, तो हमारा पहला रूल, हमेशा कैटायन का नाम हम पहले लिखेंगे फॉलोड बाय एनायन। इतना तो पता ही है एनायन क्या होता है, एनायन ए नेगेटिव आयन। तो जो नेगेटिवली चार्ज आयन है दैट इज एनायन, जो पॉजिटिवली चार्ज आयन है that is cation. For example यहाँ पर इस coordination compound को अगर हम देखें तो जाहिर सी बात है कि सी एल माइनस यहाँ पे एनायन है, तो बाकी जो ये पूरा पॉजिटिव आयन है दैट इज द कैटायन. अगर हम इस एग्जाम्पल की बात करें तो यहाँ पर अगेन जाहिर सी बात है कि जो सल्फेट आयन है that is negatively charged, so that is anion, तो बाकी जो ये बड़ा सा पॉजिटिव आयन है दैट इज द कैटायन. तो कैटायन का नाम हम हमेशा पहले लिखते हैं और एनायन का बाद में। वैसे भी positive is always good, right, तो इसीलिए पॉजिटिव आयन पहले, उसके बाद negative ion. Rule number two, complex को नेम करते दौरान लिगैंड का नाम हम पहले लिखते हैं, उसके बाद हम सेंट्रल मेटल एटम लिखते हैं। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल ये इस फॉर्मूले को अगर हम देखें तो यहाँ पर सी आर यानी कि क्रोमियम हमारा सेंट्रल मेटल एटम है। ठीक है, और Ligands क्या है, एन एच थ्री हमारा एक लिगैंड है, एच टू ओ हमारा एक और लिगैंड है। ठीक है, तो जब हम इसका नाम लिखते हैं तो इसका नाम कुछ ऐसा दिखता है, tri amine tri aqua chromium three chloride. तो ध्यान से देखो, ट्राई एमीन, एमीन पहले लिखा, ट्राई एक्वा, एक्वा भी पहले लिखा, amine is for N H three, aqua is for H two O, उसके बाद लिखा क्रोमियम, राइट। तो इसका मतलब लिगैंड को पहले लिखा, उसके बाद हमने सेंट्रल मेटल एटम को लिखा। ठीक है, ये था हमारा rule number two. Rule number three, no space between metal atom और आयन एंड द Ligands. जब हम नाम को लिखते हैं तो हम Ligands और मेटल एटम के बीच में कोई स्पेस नहीं देते हैं। जैसे देखो अभी अभी मैंने ये नेम बताया था, right, tri amine tri aqua chromium three chloride. देखो ट्राई एमीन के बाद स्पेस देखे नहीं लिखा है ट्राई एक्वा, ट्राई एक्वा के बाद स्पेस देखे क्रोमियम नहीं लिखा है, तो बीच में मेटल, सेंट्रल मेटल एटम और Ligands के बीच में कोई स्पेसिंग नहीं होती है। अब ये तो हमने बता दिया कि भाई लिगैंड का नेमिंग जो है वो सेंट्रल मेटल एटम से पहले होगा, बट लिगैंड के नेमिंग के भी कई रूल्स हैं, क्योंकि लिगैंड एक नहीं होते, लिगैंड कई बार बहुत सारे होते हैं, कई बार अलग अलग Ligands होते हैं। तो इसीलिए अब हम सीखेंगे rules to name the ligands. ठीक है, पहला रूल, अगर हमारे पास एनायोनिक Ligands हैं, मतलब Ligands जो एनायन है, Ligands जिसमें नेगेटिव चार्ज है, अगर ऐसे Ligands हैं तो उनका नाम हमेशा ओ से एंड होगा। जैसे for example C L minus को हम लिखेंगे क्लोरिडो, बी आर माइनस को लिखेंगे ब्रोमिडो, ओ एच माइनस को हम लिखेंगे हाइड्रोक्सीडो। तो देखो सारे जो नाम हैं वो ओ से एंड हो रहे हैं। Now that is very specific to anionic ligands, ठीक है। ये था रूल नंबर वन। रूल नंबर टू ये कहता है कि जब कभी भी हमारे पास मोर देन वन लिगैंड हो तो हम उसे किस ऑर्डर में लिखेंगे ये हम डिसाइड करते हैं based on the alphabetical order, ठीक है। जैसे कि इस वाले coordination compound में हम देख रहे हैं हमारे पास एक लिगैंड है एन एच थ्री, एक और लिगैंड है एच टू ओ, ठीक है। तो यानी कि एक एमीन है और एक एक्वा है, राइट, दोनों Ligands हैं। अब भाई इन दोनों Ligands में हम किसे पहले लिखें, एमीन को पहले लिखें कि एक्वा को पहले लिखें, राइट। तो अल्फाबेटिकली देखो ए एम जो है वो ए क्यू से पहले आता है, करेक्ट है ना, एम तो क्यू से पहले आता है, तो इसीलिए जब हम इसका नाम लिखते हैं तो हम एमीन को पहले लिखते हैं, tri amine tri aqua chromium three chloride, right. तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर हम फॉलो करते हैं। रूल नंबर थ्री, अगर हमारे पास सेम तरह का लिगैंड एक से अधिक है तब हम प्रीफिक्सेस यूज करते हैं, जैसे कि डाई, ट्राई, टेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है। अगेन इसी एग्जाम्पल को देख लो, यहाँ पर देखो जो एमीन ग्रुप है, जो एन एच थ्री लिगैंड है, ये कितने हैं, तीन हैं, इसीलिए हमने इसके नेमिंग में क्या लिखा है, ट्राई एमीन, यानी कि तीन एमीन है। उसी तरह जो एच टू ओ लिगैंड है ये कितने हैं, तीन हैं, इसीलिए हमने क्या लिखा है, ट्राई एक्वा। यही अगर कोई ऐसा सिचुएशन हो जहां पर एन एच थ्री जो है ये चार हो तो हम लिखेंगे टेट्रा एमीन। अगर कोई ऐसा सिचुएशन हो जहां पर एन एच थ्री दो हो तो हम लिखेंगे di amine and so on. Rule number four, अगर हम ऐसे लिगैंड की बात कर रहे हैं जो पॉलीडेंटेट लिगैंड है, पॉलीडेंटेट लिगैंड मतलब उस लिगैंड के दो से अधिक दांत हैं और वो उतने सारे दांतों से सेंट्रल मेटल एटम के साथ बॉन्ड बना रहा है, ठीक है, तो वहां पर हम एक एडिशनल प्रीफिक्स यूज करते हैं, जैसे कि bis, tris, tetrakis and so on. Bis मतलब दो, ट्रिस मतलब तीन, टेट्राकिस मतलब चार। अब आप बोलोगे कि मैम ये हमने नया ये बिस ट्रिस टेट्राकिस क्यों निकाला, हम डाई ट्राई टेट्रा से ही तो काम चला सकते थे। एक्चुअली नहीं चला सकते थे, क्यों बताती हूँ। मान लो कि हमारे पास एक बाइडेंटेट लिगैंड है, जैसे कि इथेन वन टू डाई एमीन। अब इथेन वन टू डाई एमीन में डाई तो ऑलरेडी ही है, अब इसके बाहर भी अगर हम डाई लगा देते हैं तो समझना थोड़ा मुश्किल हो जाता है कि डाई का मतलब क्या होता है कि ऐसा लिगैंड दो है, जैसे डाई एमीन था मतलब दो एमीन ग्रुप्स हैं, राइट। बट यहाँ पर हम वो नहीं कहना चाह रहे, हम कहना चाह रहे हैं लिगैंड एक ही है बट उस लिगैंड के मल्टीपल दांत हैं, राइट, समझ रहे हो फर्क को। तो इसीलिए we can't use the same prefix. जब हम डाई ट्राई टेट्रा यूज करते हैं उसका मतलब होता है कि वो वाला लिगैंड दो बार है या वो वाला लिगैंड चार बार है, राइट। बट जब हम बिस ट्रिस टेट्राकिस यूज करते हैं तो हम कहना चाह रहे हैं कि वो जो लिगैंड है वो पॉलीडेंटेट लिगैंड है और उसके कितने दांत हैं वो बताता है बिस ट्रिस टेट्राकिस, ठीक। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम इस स्ट्रक्चर को देखें, Tris ethane one two di amine chromium three chloride. तो यहाँ पर हम कहना चाह रहे हैं किस लिगैंड की बात कर रहे हैं हम, हम बात कर रहे हैं ईथेन वन टू डाई एमीन की, जो अपने आप में एक बाइडेंटेट लिगैंड है, तो उसमें हमने डाई का यूज किया है। The moment we are saying tris, what are we trying to say कि ये वाला जो, ये जो बाइडेंटेट लिगैंड है ये कितने हैं, ये तीन हैं, करेक्ट। अगर आप चाहो तो अब इसको आप ऐसे लिख सकते थे tri ethane one two di amine. तो अब यहाँ पे भी डाई एमीन में भी डाई है, इधर भी ट्राई है, तो इससे कंफ्यूजन क्रिएट हो सकती है। तो इसीलिए ऐसे केसेस में, इस तरह के पॉलीडेंटेड Ligands के केस में हम ट्राई के बदले में हम ट्रिस यूज करते हैं, ठीक है। फाइनली रूल नंबर फाइव, जहां पर भी पॉली एटॉमिक Ligands होते हैं, मतलब ऐसे Ligands जिसमें एक से अधिक एटम्स होते हैं, जैसे मान लो एन एच थ्री, उसमें नाइट्रोजन एटम भी है और हाइड्रोजन एटम भी है, जैसे कि एच टू ओ, इसमें हाइड्रोजन एटम भी है और ऑक्सीजन एटम भी है। तो जहां पर भी पॉली एटॉमिक Ligands होते हैं तो ऐसे Ligands को हम ब्रैकेट्स के अंदर डालते हैं, राइट right? अगर आप इनके फॉर्मूले लिखने के स्टाइल को देखोगे तो हम क्या करते हैं, एन एच थ्री को हम ब्रैकेट के अंदर डालते हैं, एच टू ओ को हम फर्स्ट ब्रैकेट के अंदर डालते हैं, ठीक है। तो जैसे N H three whole three, इसका मतलब एन एच थ्री के टोटल तीन ऐसे एन एच थ्री हैं, राइट right? तो इट इज़ इंपॉर्टेंट कि पॉली एटॉमिक Ligands को हम फर्स्ट ब्रैकेट के अंदर डालें। तो भाई Ligands के नेमिंग के रूल्स तो हमने देख लिए, अब बचा क्या, Central atom. तो चलो Central atom के नेमिंग के रूल्स भी देख लेते हैं। तो Central atom का सबसे पहला रूल है oxidation number of the central atom. Central atom का जो भी Central atom है उसका सिंबल हम लिखेंगे। फॉर एग्जाम्पल लेट्स से किसी सिचुएशन में copper, let's say for example इस coordination compound में हमारा सेंट्रल मेटल एटम है क्रोमियम, ठीक है। क्रोमियम का Oxidation Number फाइंड आउट करो। लेट्स से यहाँ पे क्रोमियम का Oxidation Number है प्लस थ्री। कैसे फाइंड आउट करोगे, दैट इज योर होमवर्क, क्योंकि Oxidation Number फाइंड आउट करना मैंने सिखाया है। तो चलो फटाफट से निकाल के देखो प्लस थ्री आ रहा है कि नहीं, ठीक है। तो इसे हम लिखते कैसे हैं, जब हम इसका नामकरण करते हैं तो हम लिखेंगे क्रोमियम, ब्रैकेट में रोमन न्यूमेरल में लिखेंगे थ्री, ठीक है। That is how we represent the oxidation number of the central atom. तो याद है मैंने बताया था पहले भी कि Central atom का Oxidation Number निकालना इज वेरी क्रिटिकल, यानी कि अगर आपको किसी कंपाउंड का नामकरण भी करना है ना, तब भी आपको Central atom का Oxidation Number निकालना पड़ता है, because that is something that you have to mention here, ठीक है। तो इसीलिए इस कंपाउंड का नेमिंग देखो कैसे हुआ, tri amine tri aqua chromium three chloride, ठीक है। ट्राई एमीन ट्राई एक्वा क्या है, लिगैंड वाला पार्ट है, मैंने बता ही दिया, चूंकि अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखा है इसीलिए एमीन पहले एक्वा बाद में, चूंकि एन एच थ्री तीन है, एच टू ओ तीन है, इसीलिए ट्राई ट्राई प्रीफिक्स लग गया है। अगर बात करें Central atom की तो क्रोमियम, क्रोमियम के बाद फर्स्ट ब्रैकेट के अंदर उसका Oxidation Number in Roman numeral, और इस तरीके से नामकरण हो रहा है। अब समझ में आ रहा है स्टेप बाय स्टेप कैसे हमने पूरा नामकरण करना सीख लिया है ना।
ओके, तो ये तो था पहला rule for the naming of central atom. Central atom के नेमिंग का दूसरा रूल, अगर तो हमारा ओवरऑल जो Complex है that is a neutral complex, तब तो उसका नॉर्मल केमिकल नेम होगा। बट अगर Complex जो है that is an anionic complex, मतलब जो Complex है, Complex पार्ट तो समझ गए हो ना, अब Complex किसको कहते हैं, थर्ड ब्रैकेट के अंदर जो भी पार्ट है दैट इज द Complex. तो स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर वाला जो पार्ट है, if that overall has a negative charge, तो उसे हम कहते हैं एनायोनिक। जैसे कि K two Z N O H whole four, तो यहाँ पर अगर इसको आयोनाइज करवाओगे तो कैसा बनेगा आयोनाइज, के प्लस आएगा, right, which will be the cation वाला पार्ट, और Z N O H whole four वाला माइनस होगा, यानी कि ये एनायन वाला पार्ट होगा। तो यानी कि यहाँ पर मेरा Complex वाला पार्ट जो है दैट इज एनायोनिक Complex. तो जब कभी भी एनायोनिक Complex होते हैं तो एनायोनिक Complex का जो नाम है उसके पीछे एक सफिक्स लग जाता है एट, ए टी ई, ठीक है। जैसे कि अगर हम इस कंपाउंड का नेमिंग करेंगे तो जैसे मैंने नेमिंग का रूल बताया था, कैटायन पहले फिर एनायन, तो कैटायन यहाँ पे क्या है, पोटेशियम, तो इसीलिए इसके नेम में पोटेशियम पहले आएगा, उसके बाद क्या आएगा, Complex का नेमिंग होगा। Complex के नेमिंग में पहले क्या आएगा, लिगैंड आएगा, राइट। लिगैंड क्या है, ओ एच होल फोर, यानी कि टेट्राहाइड्रोक्सो, ठीक है, क्योंकि O H minus anionic ligand है इसीलिए ओ से एंड होगा, सो टेट्राहाइड्रोक्सो। उसके बाद zincate, instead of zinc it will be zincate. क्यों? क्योंकि ये जो पूरा Complex है दैट इज एनायोनिक Complex. समझ में आया? देखो थोड़ा सा Complex लग रहा होगा अभी because the rules are not at your finger tips, but मैं आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि जितने भी रूल्स इसमें अप्लाई हो रहे हैं ना वो सारे अभी अभी हमने डिस्कस किए हैं, ठीक है। तो अगर एक बार ये रूल्स के साथ आप you know use to हो जाओगे तो naming will become very easy. तो समझ में आ गया किस तरीके से हमने इसको नेम किया, ठीक है। अब जिंकेट पे खत्म नहीं हुआ, जिंकेट के बाद हमने ब्रैकेट के अंदर टू डाल दिया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो सेंट्रल मेटल एटम है which is zinc in this case, it is not potassium, potassium is the counter ion, right. तो zinc is the central atom in this case, तो जिंक का जो Oxidation Number है दैट इज प्लस टू। तो चलो बच्चों शुरू होता है हमारा Practice Time, और Practice Time मतलब दोनों को साथ साथ क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, ठीक है। यहाँ पे दिया हुआ है एक coordination compound जिसका हमें नामकरण करना है। नामकरण का पहला स्टेप क्या होता है कि हमें कैटायन और एनायन को पहले फाइंड आउट करना है, ठीक है, क्योंकि कैटायन का नेमिंग हम पहले करते हैं। तो यहाँ पे देखो थोड़ा ध्यान से अगर हम देखें तो यहाँ पे हमें क्या दिख रहा है, सल्फेट। सल्फेट में कैसा चार्ज होता है, नेगेटिव चार्ज होता है, विच मीन्स कि भाई ये तो हमारा एनायन है, ठीक है। और उससे जाहिर सी बात है कि भाई ये जो दिख रहा है बड़ा सा, ये हमारा कैटायन है।
नॉमेनक्लेचर के रूल्स क्या कहते हैं कि कैटायन की नेमिंग हम पहले करते हैं, ठीक है। तो चलो करते हैं पहले। तो अब हमारा पूरा फोकस इस कैटायन पे रहेगा, ठीक है। कैटायन में भी हमने क्या सीखा है कि कैटायन के अंदर भी जो लीगैंड है उसकी नेमिंग हम पहले करेंगे। तो उसके लिए पहले आइडेंटिफाई करो कि लीगैंड किधर है। अब देखो यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है कि ये जो कोबाल्ट है ये हमारा क्या है, ये हमारा Central atom है, ओके। तो अब मेरा लिगैंड कौन सा होगा, Central atom से जो जुड़ा हुआ ये वाला पार्ट है, सो ये मेरा लिगैंड है, ठीक है, ये भी लिख देती हूँ। अब रूल्स याद कर लो। सबसे पहले नेम करेंगे कैटायन को, और कैटायन में भी लिगैंड की नेमिंग पहले होगी, ठीक है। तो अब सारा फोकस किस पे, लिगैंड पे। तो देखो यहाँ पे अगर हम लिगैंड पे फोकस करते हैं, ये हमारा लिगैंड है, तो कौन सा लिगैंड है ये, C H two C H two, दो कार्बन वाला, जिसमें दो क्या लगा हुआ है, एमीन, N H two N H two लगा हुआ है, right. So this is ethane one two diamine. तो हमारा लिगैंड का नाम क्या है, लिगैंड है ईथेन वन टू डाई एमीन, ठीक है। लेकिन क्या हमारा लिगैंड सिर्फ इतना ही है? इतना नहीं है। देखो होल थ्री है, यानी कि ये कितने हैं, ये तीन है। अब देखो इस लिगैंड के नाम के अंदर ही डाई यूज किया हुआ है, है ना, तो इसीलिए इसको हम क्या लिखेंगे, क्या इसको हम ट्राई लिखेंगे थ्री के लिए? नहीं, हमारा रूल कहता था कि ऐसे केसेस में हम लिखते हैं ट्रिस, ठीक है। तो लिगैंड की नेमिंग खत्म हो गई, परफेक्ट। लिगैंड के बाद हम किसको नेम करते हैं, Central atom को। Central atom यहाँ पर क्या है, कोबाल्ट, सी ओ is cobalt, तो लिख डालो कोबाल्ट। कोबाल्ट के बाद ब्रैकेट में हम लिखते हैं कोबाल्ट का Oxidation Number, ठीक है। अब मैम Oxidation Number कैसे निकाले, कैसे क्या, इसकी ऑक्सीडेशन वैल्यू तुम कैलकुलेट करो, Oxidation Number की वैल्यू। तो चलो Oxidation Number कैसे कैलकुलेट हो पाएगा। ओके, मान लेते हैं कि कोबाल्ट का Oxidation Number है एक्स, ठीक है। अब ये जो ईथेन वन टू डाई अमीन है, इसके ऊपर कितना चार्ज रहता है, इसके ऊपर रहता है जीरो चार्ज। और नेट नेट इस पूरे आयन पे कितना चार्ज है, फटाक से देख के तो आप जीरो बोल दोगे, बट जीरो एक्चुअली है नहीं, राइट। क्यों? क्योंकि देखो ये किसके साथ जुड़ा हुआ है, सल्फेट, जिसमें यहाँ पर थ्री है। तो बेसिकली अगर ये आयोनाइज होगा तो S O four two minus जाएगा और ये जो थ्री है ना ये इधर जाएगा, थ्री प्लस इसके ऊपर जाएगा, राइट। ये थ्री बेसिकली यहाँ पे रहेगा, थ्री प्लस है ना, तो यानी कि इसके थ्री होगा। क्योंकि चार्ज का मतलब ही क्या होता है कि अगर वो आयोनाइज कर जाएगा तो उसके ऊपर कितना चार्ज होगा, है ना, यही मतलब होता है। तो अगर ये आयोनाइज होगा तो एस ओ फोर अलग निकल जाएगा एनायन, और ये पूरा कैटायन रहेगा, तो कैटायन के ऊपर नेट नेट प्लस थ्री चार्ज होगा, जो हमने लिख दिया। तो इसका मतलब एक्स की वैल्यू हो जाएगी प्लस थ्री, ठीक है। यानी कि ये जो कोबाल्ट है इसका ऑक्सीडेशन स्टेट हम रोमन न्यूमरल में लिखेंगे थ्री।
ठीक है, यहाँ तक। तो अब देखो हमने किसका लिख डाला नाम, कैटायन का नाम हम लिख चुके हैं। एनायन में तो यार कुछ है ही नहीं, एनायन क्या है, सल्फेट। इस तरह से करेंगे हम यहाँ पर नेमिंग। चलो देखें बच्चों दूसरा example, A G N H three whole two A G C N whole two. ठीक है, नामकरण करना है, पहला स्टेप कैटायन और एनायन को आइडेंटिफाई करना है। अब यहाँ पे इस क्वेश्चन को देख के आपको ऐसा लगेगा कि इसको देख के आसानी से बता नहीं पा रहे हैं कि कौन सा कैटायन होगा कौन सा एनायन होगा। कैटायन मतलब नेट नेट उसमें पॉजिटिव चार्ज होना चाहिए, एनायन मतलब नेट नेट उसमें नेगेटिव चार्ज होना चाहिए। तो चलो ना कैलकुलेट करके देख लेते हैं कितना चार्ज है। अभी देखो अगर हम इस पे फोकस करें ना तो ए जी के ऊपर प्लस वन, सी एन के ऊपर माइनस वन, लेकिन सी एन कितने हैं, दो हैं, मतलब नेट नेट सी एन के ऊपर माइनस टू, तो नेट नेट इस पे कितना चार्ज हो गया, माइनस वन, नेगेटिव चार्ज हो गया, विच मीन्स साफ साफ पता चल ही गया कि ये हमारा क्या है, ये हमारा एनायन है। अब अगर ये एनायन है तो ये क्या हो जाएगा, ये ऑब्वियसली कैटायन होगा। और वैसे भी अगर देखो एन एच थ्री के ऊपर जीरो, ए जी के ऊपर प्लस वन, तो नेट नेट प्लस वन चार्ज है, तो दैट इज कैटायन. ठीक है, तो पहला स्टेप तो हो गया। अब सबसे पहले किसका नामकरण करेंगे, कैटायन का। ठीक है, तो चलो सारा फोकस कैटायन पे रखते हैं। कैटायन के अंदर हमारा Central atom क्या है, Central atom है सिल्वर, और लिगैंड क्या है, एमोनिया, है ना, एन एच थ्री है। तो एमोनिया कितने हैं, दो हैं, तो ये क्या हो जाएगा, डाई एमीन। ठीक है, तो लिगैंड का नाम हो गया, क्योंकि एमोनिया जो एन एच थ्री है ये जब लिगैंड की तरह रहता है तो हम क्या लिखते हैं, एमीन, है ना, तो ये हो गया एमीन, डाई एमीन हो गया। अब उसके बाद क्या लिखेंगे, जो हमारा Central atom है जो कि यहाँ पर है सिल्वर, उसके बाद सिल्वर का Oxidation Number लिखेंगे जो कि यहाँ पर कितना है, प्लस वन। ठीक है, तो हमने क्या लिख लिया, कैटायन का नाम हम ऑलरेडी लिख चुके हैं। अब बारी है एनायन की, तो अब एनायन पे फोकस करते हैं। एनायन का Central atom क्या है, सिल्वर फिर से, राइट, और ये क्या है, सी एन होल टू। ठीक है, तो ये हमारा लिगैंड है, तो पहले लिगैंड लिखेंगे। सी एन को हम क्या लिखेंगे, सी एन माइनस, मैंने बताया था ना anionic ligand, negatively charged ligand का नाम हमेशा ओ से एंड होता है, तो इसको हम लिखेंगे साइनिडो। ठीक है, ओ लगा दिया लास्ट में, ठीक है लगा दिया। अब कितने हैं, सी एन दो हैं, तो ये हो जाएगा डाइसाइनिडो।
ठीक है, डाइसाइनिडो लिख दिया। इसके बाद क्या लिखेंगे, Central atom. तो इसका Central atom क्या है, फिर से सिल्वर है, लेकिन यहाँ पे एक कैच है। अब देखो ये जो पूरा जो एनायन है, जब भी हम एनायन का नाम लिखते हैं तो एनायन का जो Central atom का नाम लिखते हैं वो किससे ख़त्म होता है, वो एट से ख़त्म होता है, उसमें हम सफिक्स लगाते हैं एट। ये सारे रूल्स हमने अभी अभी पढ़े थे, राइट। अभी थोड़ा सा मुश्किल लग रहा होगा, बट एक बार प्रैक्टिस करने लग जाओगे तो चीज़ें आसान हो जाएंगी। तो यहाँ पर ये जो सिल्वर है इसको हम सिल्वर नहीं लिखेंगे, अब इसको हम सिल्वरेट भी नहीं लिख सकते हैं। तो सिल्वर का सिंबल क्या होता है, A G. A G basically stands for argentum, तो इसको हम लिखेंगे आर्जेंटेट। ठीक है, अब इसका भी ब्रैकेट में Oxidation Number लिखना तो भाई मस्ट है, तो इसका Oxidation Number यहाँ पे कितना है, वन अगेन, तो ये वन। तो कुल मिला के ये हो जाएगा हमारा IUPAC name, diamine silver one, dicyanido argentate one. तो चलो बच्चों देखते हैं तीसरा example, C O N H three whole five C O three C L. ठीक है, अब देखो यहाँ पे कौन सा वाला क्या है, पहले तो वो समझना होगा। देखो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जो भी चीज़ें हैं वो क्या है, हमारा Coordination Entity है। अब उसके बाहर जो भी है वो काउंटर आयन है, तो सी एल यहाँ पे काउंटर आयन है, सी एल है तो सी एल माइनस, यानी कि ये क्या हो जाएगा, ये हमारा एनायन है, नेगेटिवली चार्ज्ड आयन। तो ये जो बचा हुआ पार्ट रहा ये क्या बन गया, ये हमारा पॉजिटिवली चार्ज्ड आयन यानी कि कैटायन। ठीक है, नेमिंग पहले कैटायन की होगी हमेशा की तरह। अब इस कैटायन के अंदर भी ये कोबाल्ट जो है ये हमारा Central atom है। ठीक है, और Ligands कौन से हैं, एक लिगैंड है एन एच थ्री यानी कि एमीन, जिसको हम एमीन की तरह नेम करेंगे, दूसरा है सी ओ थ्री यानी कि कार्बोनेट। ठीक है, तो ये जो है ये हमारे दो Ligands हैं। ओके चलो तो अब नेमिंग शुरू करते हैं। सबसे पहले कैटायन को नेम करेंगे, कैटायन में भी लिगैंड को। तो यहाँ पे लिगैंड क्या क्या है, एक तो है एमीन, कितने एमीन है, N H three whole five है, तो यानी कि यहाँ पे लग जाएगा पेंटा एमीन। दूसरा लिगैंड क्या है, सी ओ थ्री। सी ओ थ्री में कैसा चार्ज होता है, कार्बोनेट आयन में माइनस चार्ज होता है, यानी कि ये एनायोनिक लिगैंड है, नेगेटिवली चार्ज लिगैंड है। नेगेटिवली चार्ज लिगैंड का नाम हमेशा ओ से एंड होता है, तो इसका नाम हो जाएगा कार्बोनेटो। ठीक है, अब कार्बोनेटो को पहले लिखेंगे या अमीन को पहले लिखेंगे, अमीन को, क्योंकि हम अल्फाबेटिकल ऑर्डर से लिखते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा कार्बोनेटो। देखो हम स्पेस कहीं पे भी नहीं डाल रहे हैं, क्योंकि वो भी एक रूल है कि बीच में स्पेस नहीं डालना है। ठीक है, तो कार्बोनेटो भी लिख दिया, तो इसका मतलब लिगैंड की नेमिंग खत्म हो गई है। इसके बाद क्या है, इसके बाद है central atom which is cobalt.
कोबाल्ट के बाद लिखना पड़ेगा इसका Oxidation Number. तो कोबाल्ट का Oxidation Number लिखने के लिए निकालना पड़ेगा, चलो निकालते हैं। कोबाल्ट के बाद अब लिखना पड़ेगा इसका Oxidation Number. Oxidation Number लिखने के लिए निकालना पड़ेगा, तो चलो निकालते हैं कोबाल्ट का Oxidation Number. मान लो कोबाल्ट का Oxidation Number है एक्स, एन एच थ्री का Oxidation Number होता है जीरो, उसके बाद कार्बोनेट आयन क्या होता है सी ओ थ्री टू माइनस, तो कार्बोनेट आयन का चार्ज होता है माइनस टू। एंड ओवरऑल इसमें कितना चार्ज होना चाहिए, अगर ये आयोनाइज किया तो सी एल माइनस और इधर प्लस, राइट। तो यानी कि इधर कितना होना चाहिए था, इधर होना चाहिए था प्लस वन, ठीक है। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि x की वैल्यू निकल जाएगी थ्री, ठीक है। तो इसका मतलब कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन स्टेट हो जाएगा थ्री, जिसे हम रोमन न्यूमेरल में लिख देंगे। तो इस तरीके से हमने पूरे कैटायन का नेमिंग तो कर दिया है। एनायन में क्या है, Cl, तो उसको हम लिख देंगे chloride, and we are done with the naming. तो बच्चों अब I hope ये वाला पार्ट तो क्लियर हो गया कि भाई अगर एक फॉर्मूला दिया हुआ है तो उसका नेम कैसे लिखेंगे। अब सीखते हैं वाइसा वर्सा कि मान लो अगर एक नेम दिया हुआ है तो उसका फॉर्मूला कैसे लिखेंगे। I mean I know this is not rocket science but still एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस होना चाहिए, क्योंकि ये थोड़े Complex compounds होते हैं, तो if you don't follow the step तो आप कंफ्यूज हो जाते हो कि नाम कैसे लिखें। तो देखो अगर फॉर्मूला दिया हुआ है और आपको नाम लिखना है तो इस केस में आपको तीन सिंपल स्टेप्स फॉलो करने हैं। पहला स्टेप होगा आइडेंटिफाई द central atom. पहले तो उस स्ट्रक्चर को देख के या उस फॉर्मूले को देख के आपको आइडेंटिफाई करना है कि Central atom कौन सा है, जो कि आप कर ही लोगे। दूसरा, identify the ligands in alphabetical order. Ligands कौन कौन से हैं जो Central atom से डायरेक्टली अटैच्ड है, डायरेक्टली बॉन्डेड है, जो स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर है वो हमारे Ligands हैं। Ligands को आइडेंटिफाई तो करो ही, बल्कि अल्फाबेटिकल ऑर्डर में आइडेंटिफाई करो ताकि आपको पता हो कि उसे किस ऑर्डर में लिखना है। तीसरा, आइडेंटिफाई काउंटर आयंस। इसमें काउंटर आयंस कौन से हैं उनको आइडेंटिफाई कर लो। तीन चीजों को अगर आपने आइडेंटिफाई कर लिया तो इनका नाम इज सुपर डुपर इजी। चलो कुछ ट्राई करके देखते हैं। चलो बच्चों देखते हैं एग्जाम्पल, पोटेशियम टेट्राहाइड्रोक्सोजिंकेट टू, ठीक है। पहले आइडेंटिफाई करेंगे कि इसमें कौन सी चीज क्या है, ओके ठीक है। अब जिंकेट के बगल में टू दिया हुआ है, which means कि ये जो जिंकेट है ना, ये जो जिंक है बेसिकली ये हमारा Central atom है, क्योंकि Central atom के बगल में ही उसका Oxidation Number लिखा रहता है। लेकिन एट द सेम टाइम यहाँ पे एट लगा हुआ है, इसका मतलब क्या है कि ये जो Central atom है ये किसका पार्ट है, ये Central atom जो है ये एनायन का पार्ट है, ठीक है। Central atom कैटायन का पार्ट नहीं है, ओके, ये भी बात समझ में आ गई। तो इससे हमें ये पता चल गया कि इधर ये जो पार्ट है ना पोटेशियम, ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा काउंटर आयन, क्योंकि जिधर Central atom है, so this is C I counter ion, ठीक है, और ये टेट्राहाइड्रोक्सो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा लिगैंड। ठीक है, तो इसका मतलब लिगैंड और ये Central atom ये हमारा स्क्वायर ब्रेसेस के ब्रैकेट के अंदर रहेगा और पोटेशियम जो है ये बाहर रहेगा। ठीक है, चलो तो अब इसका लिखते हैं। तो इसका मतलब पोटेशियम को भाई बाहर निकाल दिया। अब स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर हम क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे सबसे पहले Central atom जो कि यहाँ पर जिंक है, ठीक है, और क्या है यहाँ पर लिगैंड है टेट्रा हाइड्रोक्सो, हाइड्रोक्सो बोले तो OH, और कितने OH है, टेट्रा मतलब फोर, तो Z N O H whole four है। ठीक है, अब देखना क्या बाकी रह गया, Oxidation Number अगेन, तो जिंकेट का Oxidation Number क्या है, टू है। ठीक है, तो बोलने का मतलब है कि इसमें अगर प्लस टू चार्ज हो, ठीक है, और OH में कितना चार्ज होता है हमें पता है माइनस वन होता है, लेकिन यहाँ पे फोर OH है तो टोटल कितना हो जाएगा माइनस फोर। तो मतलब नेट नेट स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जो एनायन है इस नेट नेट एनायन का चार्ज हो जाएगा माइनस टू। पोटेशियम का चार्ज कितना होता है हमें पता है प्लस वन, तो ये माइनस टू इधर आएगा इवेंचुअली, ये प्लस वन इधर जाएगा, तो यहाँ पर ये हो जाएगा के टू, तो इसका फॉर्मूला हो जाएगा K two Z N O H whole four. तो बच्चों Werner Theory ने हमें काफ़ी इंफॉर्मेशन दे दी, राइट, काफ़ी आइडिया लग गया हमें coordination compounds के बारे में, बहुत बढ़िया है। लेकिन इस थ्योरी में कुछ खामियां अभी भी रह गई थी, जैसे कि ऐसा क्यों होता है कि कुछ ही एलिमेंट्स होते हैं जो coordination compounds बनाते हैं, सारे क्यों नहीं बनाते? ऐसा क्यों होता है कि coordination compounds के अंदर जो ये कोऑर्डिनेशन बॉन्ड होता है उसमें डायरेक्शनल प्रॉपर्टीज होती है, और उस डायरेक्शनल प्रॉपर्टी की वजह से ही तो इनकी स्पेसिफिक ओरिएंटेशन और ज्योमेट्री होती है, राइट। बट ऐसा होता क्यों है? ऐसा क्यों होता है कि जो coordination compounds होते हैं इनके स्पेसिफिक ऑप्टिकल और मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज भी होती हैं, है ना? तो ये कुछ ऐसे सवाल रह गए थे जिसका जवाब Werner Theory नहीं दे पाई थी। हालांकि दूसरी थ्योरीज भी पीछे नहीं हटी थी, तो इसके बाद एक के बाद एक और थ्योरीज आती गई to explain all these things in more detail, जैसे कि वैलेंस बॉन्ड थ्योरी आई, क्रिस्टल फील्ड थ्योरी आई, लिगैंड फील्ड थ्योरी I and many more, right. But फिलहाल इतने सारे थ्योरीज पे हम फोकस नहीं करेंगे, हमारा फोकस रहेगा सिर्फ दो थ्योरी में, valence bond theory and crystal field theory. तो शुरुआत करेंगे वैलेंस बॉन्ड थ्योरी से। अब valence bond theory coordination compounds के लिए ही तो पढ़ना है, वही हमारा एजेंडा है। बट उससे पहले मैं ज़रा ये चेक कर लूँ कि सबको कोवेलेंट compounds का जो वैलेंस बॉन्ड थ्योरी मैंने पढ़ाया था वो कितना याद है, कितना याद है, किसी को थोड़ा याद है, किसी को बिल्कुल याद नहीं है, राइट। तो एक करेंगे क्विक रिकैप, बिकॉज उस रिकैप के बिना आगे समझना मुश्किल हो सकता है। तो हमने कोवेलेंट compounds के केस में क्या पढ़ा था, वैलेंस बॉन्ड थ्योरी में क्या पढ़ा था? हमारी कहानी कुछ यूं थी कि भाई जब भी बॉन्ड फॉर्मेशन करना होता है तो कोई भी क्या करता है, वो अपने वैलेंस ऑर्बिटल्स को भेज देता है बॉन्ड बनाने के लिए। मतलब ऑर्बिटल्स को मतलब वैलेंस ऑर्बिटल में जो इलेक्ट्रॉन्स है उनको भेज देता है कि भाई जाओ और जाके बॉन्ड बनाओ, है ना। तो इट इज़ लाइक जैसे हमारे कंट्री पे कोई अटैक करता है तो युद्ध लड़ने कौन जाता है? मैं और आप तो स्टार्टिंग में घर पे ही बैठे होते हैं, तो युद्ध लड़ने जाता कौन है? जो बाउंड्री पे बैठे हैं, जो सोल्जर्स बैठे हैं वो जाते हैं, right. So in a similar way यहाँ पर बॉन्ड बनाने के लिए कौन जाता है? वैलेंस ऑर्बिटल्स, ठीक है, ओके। इनफैक्ट अगर मैं सिर्फ वैलेंस ऑर्बिटल्स बोलूं तो गलत होगा। कौन जाता है? हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स। हाइब्रिडाइजेशन पढ़ा था हमने, राइट। बेसिकली होता कुछ यूं है कि जो बाहर के ऑर्बिटल्स हैं, राइट, उन सब की एनर्जी लेवल्स अलग-अलग होती हैं और हमें वो नहीं चलता है। मतलब आप खुद सोचो ना भाई, लड़ाई करने के लिए ऐसा थोड़ी है कि बॉर्डर पे कोई भी बैठा है तो वो लड़ने जा सकता है, नहीं, राइट। बॉर्डर में जो सोल्जर्स हैं, जो ट्रेंड हैं लड़ने के लिए, वही तो लड़ने जाएंगे, क्योंकि वो जितने भी सैनिक होंगे वो सारे इक्वली ट्रेंड हैं, उनकी एनर्जी लेवल इक्वल है, तो वो सारे युद्ध में लड़ने के लायक है। बात समझ रहे हो? तो कुछ वैसी कहानी यहाँ पे हो रही है कि भाई जो वैलेंस ऑर्बिटल्स हैं, अब एक टू एस है, एक टू पी है, सबकी अलग-अलग एनर्जी लेवल है, ऐसा हमें नहीं चलता है। हम क्या करते हैं, हम कहते हैं कि भाई ये सारे एनर्जी लेवल्स जो है ना, ये सारे साथ में मिल करके एकदम अच्छे बच्चों की तरह पूरे एनर्जी को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं आपस में, and that's how we get hybridised orbitals of equivalent energy, ठीक है। और ये जो हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स हैं इक्विवेलेंट एनर्जी की, ये जाते हैं दूसरों के साथ बॉन्ड बनाने के लिए, ठीक है। ये हमारा कोवेलेंट compounds के केस में वीबीटी था, यानी कि वैलेंस बॉन्ड थ्योरी थी, ठीक है। एग्जाम्पल देखते हैं, कोवेलेंट compound का एग्जाम्पल लेंगे। पहले बात करते हैं मीथेन की। हम्म, अगर मीथेन के स्ट्रक्चर को आप देखो तो किसके बीच में बॉन्ड बनता है? कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में बॉन्ड बनता है, राइट। कार्बन बीच में होता है, उसका एक हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन, चार हाइड्रोजन, तो बेसिकली कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में बॉन्ड बनता है। अब मैंने क्या बोला है कि भाई कार्बन के हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स बॉन्ड फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट करेंगे। कैसे? कार्बन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखो, one S two, two S two, two P two, ठीक है। तो तरीके से ये जो टू एस टू पी वाले ऑर्बिटल्स हैं इनको जाना चाहिए बॉन्ड बनाने के लिए, लेकिन वैसा कि मैंने बताया टू एस टू पी अलग अलग एनर्जीज हैं, तो इन्होंने बोला कि भाई मिल बांट के चलते हैं, एक काम करते हैं, एस और पी के तीनों orbitals, that is P X, P Y, P Z, इन्होंने बोला कि भाई ऐसा करते हैं, सारे मिल जाते हैं, ठीक है, तुम्हारे पास जितनी एनर्जी है दे दो, मेरे पास जितनी एनर्जी है दे देंगे, इसके पास जितनी है दे दो, इसके पास जितनी है दे दो, वो पूरे एनर्जी को इक्वली चारों में बांट लेते हैं, ठीक है। तो कुछ वैसा ही होता है यहाँ पे, एक एस और तीन पी ऑर्बिटल्स जो हैं ये साथ में कंबाइन हो जाते हैं और ये बन जाते हैं hybridised S P three orbitals of equivalent energy. अब ये जो हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स होते हैं ये ज़्यादा स्टेबल बॉन्ड बनाते हैं, उसी लिए तो हाइब्रिडाइजेशन होता है, राइट। तो जब मीथेन का बॉन्ड फॉर्मेशन होता है तो कार्बन के चा-, कार्बन के पास चार sp3 hybrid orbitals होते हैं और ये sp3 hybrid orbital hydrogen के s orbital के साथ बॉन्ड बनाता है and that's how methane is formed. ये तो कहानी थी कोवेलेंट compounds की। अब देखना बाकी यह है कि coordination compounds के केस में क्या होता है। तो देखो coordination compounds में जो मेन फंडा है वो ये है कि जो सेंट्रल मेटल एटम है वो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है। किससे एक्सेप्ट करता है? लिगैंड से, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा कि जो central atom है उसके जो हाइब्रिड ऑर्बिटल्स हैं, राइट, मतलब उसके भी जो आउटर ऑर्बिटल्स हैं, जो वैलेंस ऑर्बिटल्स हैं, वो क्या हो जाएंगे? हाइब्रिडाइज्ड हो जाएंगे, जैसा कि अभी अभी मैं बता रही थी, राइट। तो हाइब्रिडाइजेशन के बाद इनके जो हाइब्रिड ऑर्बिटल्स होंगे ये किसके साथ ओवरलैप करके बॉन्ड बनाएंगे? लिगैंड के ऑर्बिटल्स के साथ। एब्सोल्युटली करेक्ट, ठीक है। और ऐसे होती है यहाँ पर बॉन्ड फॉर्मेशन, ठीक है। मतलब कॉन्सेप्ट वीबीटी का वही रहता है, जस्ट that यहाँ पे सिर्फ इतना फर्क है कि यहाँ पे एक सेंट्रल मेटल एटम है और एक लिगैंड है, तो लिगैंड के ऑर्बिटल्स हैं, central atom के ऑर्बिटल्स हैं, और यहाँ पे जो central atom है वो लिगैंड से इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है, वो लेता है। That is the major difference here, ठीक है। उससे क्या फर्क पड़ता है, लेट्स सी दैट, और इसे हम समझेंगे एक एग्जाम्पल के साथ, ठीक है। Let us suppose हम एक coordination compound का एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि C O N H three whole six C L three, ठीक है। तो यहाँ पर central atom क्या है? कोबाल्ट, यानी कि सी ओ, ठीक है। यहाँ पे लिगैंड क्या है? एन एच थ्री, यानी कि अमोनिया, ठीक है। अब कोबाल्ट हमें इस फॉर्मूले से साफ-साफ दिख रहा है कि भाई कोबाल्ट बीच में बैठा है और ये छह कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बना रहा है छह एन एच थ्री के साथ, ठीक है। विच मीन्स कि ये जो एन एच थ्री है जो कि यहाँ पे लिगैंड है, उसका यहाँ पे क्या काम है? इलेक्ट्रॉन देना। कोबाल्ट का यहाँ पे क्या काम है? इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करना। बेसिकली शेयरिंग होगी but cobalt will not give any electrons, ठीक है। तो इसका मतलब अगर खुद सोच के देखो, अगर कोबाल्ट को हर एक एन एच थ्री से दो इलेक्ट्रॉन लेने हैं, that is the whole purpose of cobalt here, क्योंकि cobalt is the central atom, तो कोबाल्ट देने वाला पार्टी में से नहीं है, तो कोबाल्ट दो इलेक्ट्रॉन लेगा हर एक एन एच थ्री से, ठीक है। तो इसके म-, इसका मतलब तो ये हुआ कि अगर हम कोबाल्ट का कॉन्फ़िगरेशन बनाएंगे तो कोबाल्ट के पास छः खाली बॉक्सेस होने चाहिए। खाली बॉक्सेस बोले तो चलो देखते हैं कोबाल्ट का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख के। तो let us talk about this, uh, particular complex in more detail. C O N H three whole six C L three. तो यहाँ पर अभी फिलहाल हम कैटायन पे फोकस करते हैं, which is C O N H three whole six three plus, ठीक है। तो यहाँ पर कोबाल्ट का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, सबसे पहले ये लिखना जरूरी है। तो कोबाल्ट का अगर हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखें तो इसका आउटर कॉन्फ़िगरेशन होगा three D seven four S two, ठीक है। इसको अगर हम इन डब्बों में बनाएं इसके इलेक्ट्रॉन को, तो देखो ऐसा कुछ दिखेगा। जो डी है उसमें सेवन है, मतलब पांचों में एक एक और शुरू के दो में paired up. Three D seven हो गया और फोर एस टू, तो फोर एस में दो पेयर्ड अप इलेक्ट्रॉन, ठीक है, कुछ ऐसा दिखेगा कॉन्फ़िगरेशन, एब्सोल्युटली फाइन। अब देखना यह है कि इस पर्टिकुलर Complex में कोबाल्ट का Oxidation Number कितना है।
ठीक है, कैसे निकालेंगे? मान लो कि कोबाल्ट का Oxidation Number है एक्स, ठीक है, एन एच थ्री पे कितना चार्ज होता है? जीरो होता है, ठीक है, और यहाँ पे एन एच थ्री कितने हैं? सिक्स है, तो zero into six is zero, तो x plus zero is equal to कितना हो जाएगा? इसमें नेट चार्ज कितना है? प्लस थ्री, तो यानी कि x की वैल्यू प्लस थ्री है, यानी कि कोबाल्ट जो है प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है, ठीक है। अब कोबाल्ट का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तो लिख डाला था, अब सी ओ थ्री प्लस का कॉन्फ़िगरेशन लिखो। थ्री प्लस मतलब इसमें तीन इलेक्ट्रॉन हट गए हैं इसमें से, कहाँ से हटेंगे? फोर एस के दो इलेक्ट्रॉन हटा दो, जो थ्री डी सेवन था वो अब थ्री डी सिक्स हो जाएगा, ठीक है, तो कुछ इस तरीके का बन जाएगा। तो अब अगर हम ध्यान से देखें तो भाई कोबाल्ट को क्या करना है, छः एन एच थ्री के साथ कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाना है, मतलब कोबाल्ट को हर एक एन एच थ्री से दो दो इलेक्ट्रॉन लेने हैं, करेक्ट, मतलब टोटल बारह इलेक्ट्रॉन लेने हैं। बारह इलेक्ट्रॉन लेने के लिए कोबाल्ट के पास कितने खाली बॉक्सेस होने चाहिए? एटलीस्ट छः बॉक्सेस उसे चाहिए, राइट। बट अभी फिलहाल कितने बॉक्सेस हैं? चार बॉक्सेस हैं। तो कोबाल्ट क्या करेगा, थोड़ी एडजस्टमेंट करेगा, राइट। जैसे जब हमारे घर पे गेस्ट आ जाते हैं तो हम क्या करते हैं, थोड़े एडजस्टमेंट करते हैं, क्योंकि घर में उतने ही कमरे होते हैं हमारे एनीवेज, है ना। तो अब कोबाल्ट कैसी एडजस्टमेंट करेगा, देखो अभी तक क्या था, चार डब्बों में एक एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन था, तो भाई ये लोग एडजस्ट होके पेयर्ड अप हो गए, ठीक है। अब कितने हो गए खाली डब्बे, देखो अब हमारे पास छह खाली डब्बे हो गए, हो गए ना, छह डब्बे हो गए, ठीक है। लेकिन अब ये जो छह खाली डब्बे हैं, जो पहले दो डब्बे हैं वो डी ऑर्बिटल के हैं, अगला वाला डब्बा एस का है, उसके अगले वाले डब्बे किसके हैं, उसके अगले वाले डब्बे पी के हैं, राइट। अब इन सब की एनर्जी लेवल क्या है, अलग अलग है, थ्री डी का, फोर एस का, फोर पी का, इन सब की एनर्जी लेवल्स क्या है, सबकी अलग अलग है, ठीक है। ऐसा हमें चलता नहीं है, तो हम क्या कराएंगे, हाइब्रिडाइजेशन करवाएंगे। तो ये सारे मतलब डी के दो, एस का एक और पी के तीन, ये सारे लोग आपस में हाइब्रिडाइज कर जाएंगे और ये बन जाएंगे D two S P three hybrid orbitals of equivalent energy, ठीक है, बन गया, समझ में आ गया, ओके। अब बॉन्ड फॉर्मेशन जब होगी तो क्या होगा, देखो ये जो हाइब्रिड ऑर्बिटल्स है, अब इनमें इलेक्ट्रॉन पेयर आएगा, कहाँ से आएगा, एन एच थ्री देगा, एन एच थ्री का काम ही है इलेक्ट्रॉन पेयर देना, तो N H three electron pair देगा एंड दैट्स हाउ यहाँ पर इलेक्ट्रॉन पेयर्स आ जाएंगे। तो यहाँ पे हमने क्या देखा, इस पर्टिकुलर Complex के केस में कोबाल्ट का Coordination Number था छः, क्योंकि ये छः लिगैंड के साथ कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बना रहा था। ऐसे केस में इसकी हाइब्रिडाइजेशन क्या थी, D two S P three. और ऐसे केस में फॉर Coordination Number सिक्स जिसकी हाइब्रिडाइजेशन D two S P three हो, उसका जो ज्योमेट्री होता है वो क्या होता है, उसका जो स्पेशियल अरेंजमेंट होता है दैट इज ऑक्टाहेड्रल. तो देखो ये वैलेंस बॉन्ड थ्योरी के आते ही जो है ना, आ, एक पर्टिकुलर Coordination compound के साथ हमने एक स्पेसिफिक ज्योमेट्री को लिंकअप कर दिया।
राइट। चलो बच्चों अब हम लेंगे एक और एग्जाम्पल, ठीक है। तो यहाँ पर हम ये देखेंगे कि कैसे जैसे जैसे Coordination Number चेंज होता है वैसे वैसे हाइब्रिडाइजेशन चेंज होती है और वैसे ही इनका जो स्पेशियल अरेंजमेंट है वो भी चेंज होते रहता है, ठीक है। तो अभी हम लेंगे हमारा अगला example which is C O C L four two minus, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा Central atom क्या है, कोबाल्ट विच इज सी ओ, और इसके Ligands कौन से हैं, क्लोरीन, और कितने सी एल अटैच्ड हैं इससे, फोर। तो यानी कि यहाँ पे Coordination Number कितना है कोबाल्ट का, फोर। सिंपल था, ठीक है। अब चलो इसके बॉन्ड फॉर्मेशन और हाइब्रिडाइजेशन को समझते हैं। कोबाल्ट का outer electronic configuration three D seven four S two. यहाँ पे इस पर्टिकुलर Complex में कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, सी एल का चार्ज कितना होता है, माइनस वन। यहाँ पे चार सी एल है तो टोटल कितना हो जाएगा, माइनस फोर। कोबाल्ट का हमने मान लिया एक्स, तो x plus minus four is equal to overall इस Complex में कितना चार्ज है, माइनस टू, तो एक्स की वैल्यू प्लस टू, यानी कि कोबाल्ट यहाँ पे प्लस टू स्टेट में है। तो cobalt two plus C O two plus का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा, फोर एस टू के जो दो इलेक्ट्रॉन है उनको हटा दो, ठीक है। तो अब मेरा कैसा बन गया, थ्री डी सेवन, ठीक है। मतलब डी वाले ऑर्बिटल के जो डब्बे हैं उसमें सब में एक एक इलेक्ट्रॉन है और शुरू के दो में दो दो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, ओके, क्लियर हो गया यहाँ तक, ओके। अब क्या होगा, अब देखो इसे कितने खाली बॉक्सेस चाहिए, सोच के देखो। इसे चार क्लोरीन के साथ बॉन्ड बनाना है, मतलब इसे चार खाली डब्बे चाहिए क्योंकि हर एक क्लोरीन इसको दो दो इलेक्ट्रॉन देगा। क्या इसके पास चार खाली डब्बे हैं? हैं, बिल्कुल है। एस का एक खाली डब्बा और पी के तीन खाली डब्बे, ये तो अवेलेबल है, तो इसे और एडजस्टमेंट की ज़रूरत नहीं है। ये एस का एक ऑर्बिटल और पी के तीनों ऑर्बिटल आपस में हाइब्रिडाइज कर जाएंगे और बन जाएंगे hybrid sp3 orbitals of equivalent energy. और ये sp3 hybrid orbital जो है ये बॉन्ड फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है, ओके, समझ में आ गया। तो इसका मतलब यहाँ पर Coordination Number था फोर, हाइब्रिडाइजेशन था sp3, और जब हाइब्रिडाइजेशन sp3 होता है तो किस तरह का स्पेशल अरेंजमेंट होता है, टेट्राहेड्रल, एब्सोल्युटली करेक्ट। यानी कि कोबाल्ट हमारा बीच में बैठा रहेगा और एक ट्राइपॉड स्टैंड की तरह ऊपर एक क्लोरीन, इधर एक क्लोरीन, इधर एक क्लोरीन, इधर एक क्लोरीन, तो इस तरीके का बनेगा C O C L four two minus. तो चलो बच्चों लेते हैं एक और अगला एग्जाम्पल, ठीक है, थोड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा। तो अगला कंपाउंड हम लेते हैं N I C N whole four two minus. तो यहाँ पर Central atom क्या है, निकल एन आई, और यहाँ पर लिगैंड क्या है, सी एन। तो सी एन माइनस के साथ ये बना रहा है चार कोऑर्डिनेट बॉन्ड, यानी कि यहाँ पर Coordination Number है फोर, ठीक है। अब आप सोच रहे होगे कि अगर Coordination Number फोर है तो ये भी टेट्राहेड्रल होगा, ये भी sp3 hybridization होगा, बट नॉट रियली. वेट, देखो क्या होता है यहाँ पे, ठीक है। तो शुरुआत करेंगे वहीं से, निकल से। निकल का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा, three D eight four S two outer configuration, ठीक है, ओके। अब नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या है कि इस पर्टिकुलर कंपाउंड में निकल का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है।
अब देखो सी एन के ऊपर चार्ज माइनस वन होता है, यहाँ पे चार सी एन है तो टोटल माइनस फोर हो गया। निकल का मान लो x है तो x plus minus four is equal to यहाँ पे ओवरऑल चार्ज माइनस टू है, तो यानी कि x की value plus two which means nickel is in plus two oxidation state, ठीक है। अब N आई टू प्लस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा, फोर एस के दो इलेक्ट्रॉन को भगा दो, राइट। तो अब मेरा जो इसका कॉन्फ़िगरेशन हुआ क्या हुआ, थ्री डी एट, मतलब डी के जो पांच डब्बे थे उसमें से तीन डब्बे पेयर्ड इलेक्ट्रॉन से भरे हुए हैं और दो डब्बों में एक एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, ओके। अब सोचने वाली बात यह है कि निकल सोचता है कि यार मुझे ना चार खाली डब्बे चाहिए सी एन के साथ बॉन्ड बनाने के लिए, राइट, क्योंकि मेरे पास चार सी एन जुड़ेंगे तो हर एक दो दो इलेक्ट्रॉन देगा, ठीक है। अब देखने वाली बात तो ये है कि यार यहाँ पे चार डब्बे तो हैं, एस का एक डब्बा है, पी के तीन डब्बे हैं, लेकिन निकल क्या सोचता है कि नहीं यार अभी देखो डी में जो है ना फालतू में एक एक इलेक्ट्रॉन एक एक बॉक्स घेरा हुआ है, तो मैं दोनों को एक में शिफ्ट कर देता हूँ, दोनों को एक में पेयर अप कर देता हूँ, ठीक है। बस इट इज़ लाइक जैसे ऐसे होता है ना कि एक एक बच्चे ने एक एक रूम घेरा हुआ है, जो गेस्ट्स आए हैं वो एकोमोडेट तो हो जाएंगे बाकी कमरों में, बट कई बार हम सोचते हैं कि यार एक इतना बड़ा कमरा है उसमें एक ही बच्चा है, दोनों को एक में शिफ्ट कर देते हैं, तो समवॉट लाइक दैट। तो यहाँ पर क्या हुआ, ये दोनों एक में शिफ्ट हो गए, तो क्या हो गया, डी का एक डब्बा खाली हो गया, ठीक है। अब मुझे चार डब्बों की ज़रूरत थी, तो एक मैंने डी का ले लिया, एक मैंने एस का ले लिया और दो मैंने पी के ले लिए, ठीक है। पी का तीसरा वाला डब्बा हमने यूज़ ही नहीं किया। अब इन सब की एनर्जी लेवल अलग अलग है, तो डी, एस और पी टू, पी के टू, ये सारे हाइब्रिडाइज होके बना देते हैं D S P two hybrid orbitals of equivalent energy. तो देखो यहाँ पर हालांकि Coordination Number फोर ही है, बट यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन क्या है, डी एस पी टू। चूंकि हाइब्रिडाइजेशन डी एस पी टू है तो यहाँ का जो स्पेशल अरेंजमेंट है दैट इज स्क्वायर प्लेनर. तो इसीलिए अगर आप N I C N whole four two minus का स्ट्रक्चर देखोगे तो ये स्क्वायर प्लेनर है, मतलब एन आई बीच में है, एक प्लेन में लाई करने वाला एक स्क्वायर की तरह है, जहां बीच में एन आई है और स्क्वायर के चारों कॉर्नर्स पर सी एन है। ठीक इसी तरीके से हम और अलग अलग Coordination compounds के एग्जाम्पल्स देख सकते हैं जहां पर Coordination Number फाइव है तो उनका हाइब्रिडाइजेशन हो जाता है एस पी थ्री डी और वहां पर उनका जो स्पेशियल ओरिएंटेशन हो जाता है वो हो जाता है ट्राइगोनल बाइपिरामिडल। जैसे कि F E C O whole five, यहाँ पे देखो जो Central atom है आयरन, इसके साथ पांच सी ओ जुड़े हुए हैं, यानी कि Coordination Number यहाँ पे फाइव है। F E F six three minus का, तो यहाँ पर आयरन Central atom है जिससे टोटल छह Ligands जुड़े हुए हैं, which means coordination number is six. यहाँ पर हम अगर देखें, अगर हाइब्रिडाइजेशन निकालें तो देखेंगे कि hybridization comes out to be S P three D two और यहाँ पर जो स्पेशल ओरिएंटेशन होगा दैट विल बी ऑक्टाहेड्रल. ठीक उसी तरह अगर हम एग्जाम्पल ले लें F E C N whole six four minus का, तो वहां पर हम देखेंगे Coordination Number तो सिक्स ही है क्योंकि आयरन के साथ टोटल सिक्स सी एन जुड़े हुए हैं, लेकिन यहाँ का जो हाइब्रिडाइजेशन है that is D two S P three और यहाँ का भी जो स्पेशियल अरेंजमेंट है दैट इज अगेन ऑक्टाहेड्रल। तो बच्चों अब हम डिस्कस करेंगे मैग्नेटिक बिहेवियर के बारे में, ठीक है। वैलेंस बॉन्ड थ्योरी को जैसे जैसे हम डिस्कस कर रहे हैं तो हम ये देख रहे हैं कि इस स्ट्रक्चर को बनाते दौरान हमें ये दिख जाता है कि हाइब्रिडाइजेशन के बाद Central atom के ऑर्बिटल्स में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है या नहीं। अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है इसका मतलब वो पैरामैग्नेटिक है, अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट नहीं है इसका मतलब वो डायामैग्नेटिक है, ठीक है। एक एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं C O N H three whole six three plus का, ठीक है। इसकी पूरी कैलकुलेशन हमने अभी अभी करी थी, ठीक है। तो हमने क्या देखा था, इसका हाइब्रिडाइजेशन है D two S P three, ठीक है। तो अगर हम देखें कुछ इस तरीके से इसके छः D two S P three hybrid orbitals थे ऑफ इक्विवेलेंट एनर्जीज, जो इलेक्ट्रॉन लेते हैं कहाँ से, एन एच थ्री से, मतलब Ligands से इलेक्ट्रॉन पेयर जो ले रहे थे, ठीक है। अब देखो इन सारे डब्बों को ध्यान से देखो, किसी भी डब्बे में क्या आपको अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। इसका मतलब unpaired electron is not present, which means this is diamagnetic in nature. Simple था, ओके। अब एक और चीज़ हम बता सकते हैं, ये जो Complex है, पता है ये किस तरह का Complex है? ये इनर ऑर्बिटल Complex है। इनर ऑर्बिटल Complex बोले तो इस Complex को बनने के लिए जो डी ऑर्बिटल यूज हो रहा है वो इनर डी ऑर्बिटल यूज हो रहा है। इनर डी ऑर्बिटल बोले तो जैसे देखो यहाँ पर अगर हम देखें कोबाल्ट के ऑर्बिटल्स को, तो कौन से ऑर्बिटल हाइब्रिडाइज हुए? D two S P three. ये जो डी टू है ये डी टू थ्री डी वाले डी टू है, राइट। मतलब ये जो दो डी के ऑर्बिटल्स हैं ये थ्री डी वाले डी के ऑर्बिटल्स हैं, राइट। यानी कि जो आउटर मोस्ट शेल है दैट इज एक्चुअली फोर, देखो ना फोर एस फोर पी की बात कर रहे हैं, लेकिन जो डी है वो थ्री डी वाला है, मतलब इनर डी ऑर्बिटल्स यहाँ पर यूज हो रहे हैं फॉर बॉन्ड फॉर्मेशन। इसीलिए इस तरह के कॉम्प्लेक्सेस को हम कहते हैं इनर ऑर्बिटल Complex, ठीक है। मतलब जिन कॉम्प्लेक्सेस में बॉन्ड फॉर्मेशन के लिए अंदर वाले डी ऑर्बिटल्स यूज होते हैं वो होते हैं इनर ऑर्बिटल Complex. तो चलो बच्चों एक एक्सरसाइज खुद से करके देखते हैं। Let us suppose हमारे पास एक Complex है C O C L four two minus और हमें प्रेडिक्ट करना है क्या इसका शेप और इसका मैग्नेटिक बिहेवियर। तो हम हम कहानी की शुरुआत कहाँ से करते हैं? Central atom से करते हैं, ठीक है। यहाँ पे Central atom क्या है? सी ओ यानी कि कोबाल्ट, ठीक है। कोबाल्ट का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है? हम ना फोकस करेंगे सिर्फ आउटर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में। तो इसका आउटर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है three D seven four S two. तो इसको अगर मैं ऐसे ब्लॉक्स में बनाऊं तो this is how it will look. D में एक दो तीन चार डब्बे होते हैं और एस में तो एक ही डब्बा होता है। तो थ्री डी सेवन मतलब एक दो तीन चार पाँच छः सात, थ्री डी सेवन और फोर एस टू, तो ये थ्री डी हो गया, ये फोर एस हो गया।
तो कुछ ऐसा होगा इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। पर देखना यह है कि कोबाल्ट इस पर्टिकुलर Complex में किस स्टेट में है, मतलब कोबाल्ट का Oxidation Number क्या है यहाँ पर। तो चलो लेट अस सपोज कोबाल्ट का Oxidation Number X है, Cl का होता है माइनस वन और यहाँ पे कितने Cl है, फोर Cl, तो मतलब टोटल कितना हो जाएगा minus four. This is equal to net net इन पे माइनस टू चार्ज है, तो X की वैल्यू हो जाएगी प्लस टू। तो इसका मतलब है कि कोबाल्ट यहाँ पे टू प्लस स्टेट में है, ठीक है। तो कोबाल्ट टू प्लस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, चलो देखें। तो कोबाल्ट टू प्लस का जो ऑक्सीडेशन, जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा वो कुछ ऐसा हो जाएगा। दो निकाल देने हैं, दो इलेक्ट्रॉन, तो दो इलेक्ट्रॉन स्ट्रेट अवे हम फोर एस से निकाल देंगे। तो अब जो है इसका कॉन्फ़िगरेशन कैसा हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री डी सेवन, ठीक है, क्योंकि फोर एस के दो इलेक्ट्रॉन को हमने निकाल दिया तभी तो कोबाल्ट टू प्लस स्टेट में जाएगा, right. So this is the configuration now. अच्छा, तो अब देखना ये है कि कोबाल्ट को कितने खाली डब्बे चाहिए, कोबाल्ट को किसके साथ कंबाइन होना है, क्लोरीन के साथ। कितने Cl हैं, चार Cl है, तो कोबाल्ट को चार खाली डब्बे चाहिए। आप बोलोगे मैम यहाँ पे तो सिर्फ एक ही खाली डब्बा हुआ, ये जो फोर एस वाला डब्बा खाली हुआ, बट फोर एस के बाद फोर पी के डब्बे भी तो होंगे, राइट, क्योंकि दोनों ही तो वैलेंस शेल है, दोनों ही is are the outer shells corresponding to N is equal to four, right. तो दोनों आउटर शेल्स हैं, तो इसका मतलब ये जो चार खाली डब्बे हैं ये क्या हो जाएंगे, ये हाइब्रिडाइज होके बना देंगे sp3 hybrid orbitals, और ये जो sp3 hybrid orbitals हैं ये Cl के साथ बॉन्ड फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। तो ये कहानी सबको समझ में आ गई, ठीक है। मुझे बताना क्या था, मुझे यहाँ पे बताना है इसका मैग्नेटिक बिहेवियर और शेप। तो अगर sp3 hybridization होगा और इसका Coordination Number कितना है, फोर है, क्योंकि कोबाल्ट कितने क्लोरीन से जुड़ा, जुड़ा हुआ है, चार। तो अब देखो यहाँ पे क्या कहता है, चार अगर Coordination Number है और टाइप ऑफ हाइब्रिडाइजेशन अगर sp3 है तो इसका किस तरीके का शेप होगा, इसका टेट्राहेड्रल शेप होगा। COCl4 two minus का शेप टेट्राहेड्रल होगा। तो भाई शेप तो हमने बता दिया। अब बारी है मैग्नेटिक बिहेवियर की। मैग्नेटिक बिहेवियर हम कैसे बताते हैं, क्या इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है? भाई साफ साफ यहाँ पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं इन डब्बों में, राइट। अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो इसका मैग्नेटिक नेचर कैसा होगा, यह हो जाएगा पैरामैग्नेटिक।
तो इस तरीके से बताते हैं हम शेप और मैग्नेटिक बिहेवियर। तो चलो बच्चों देखें हम दूसरा एग्जाम्पल। दूसरा एग्जाम्पल है C R H two O whole six three plus. तो यहाँ पर हमारा Central atom क्या है, क्रोमियम, ठीक है। तो सेम प्रोसेस फॉलो करेंगे। तो सबसे पहले तो आप मुझे ये बताओ कि क्रोमियम का एटॉमिक नंबर होता है 24, तो अगर हम इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं तो क्या मिलेगा? इसका आउटर कॉन्फ़िगरेशन पे अगर हम फोकस करें तो इसका आउटर कॉन्फ़िगरेशन होगा three D five four S one, ठीक है। आप खुद से इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख के देख लो, आउटर कॉन्फ़िगरेशन यही मिलेगा, ठीक है। थ्री डी फाइव इसलिए होता है क्योंकि हाफ फील्ड ज़्यादा स्टेबल होता है, तो इसलिए फोर एस एक ले लेता है और थ्री डी फाइव ले लेता है, ठीक है। तो ये इसका कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा। अब देखना ही है कि क्रोमियम यहाँ पर इस Complex में किस स्टेट में है। यहाँ पे देखो, मान लो कि मान लो क्रोमियम का Oxidation Number एक्स है, वाटर का तो जीरो होता है, इसका नेट नेट प्लस थ्री है, तो यानी कि एक्स की वैल्यू थ्री है, यानी कि क्रोमियम यहाँ पे प्लस थ्री स्टेट में है। तो सी आर थ्री प्लस इसका कॉन्फ़िगरेशन कैसा होगा? चलिए इससे पहले यहाँ बॉक्सेस बना लेते हैं, ठीक है। तो पहले सिचुएशन कुछ ऐसा था, थ्री डी फाइव और फोर एस वन और फोर पी भी इधर है बट वो सब खाली है, ठीक है, ये सिचुएशन था। अब सी आर थ्री प्लस में क्या हो जाएगा, फोर एस का एक चला जाएगा, थ्री डी में से भी दो चला जाएगा, तो ये बन जाएगा थ्री डी थ्री। तो मतलब यहाँ पे डब्बों की सिचुएशन कैसी रहेगी, एक दो तीन, और बाकी ये सब हो जाएंगे खाली, ठीक है। तो ये हो गया थ्री डी, ये हो गया फोर एस, ये हो गया फोर पी, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर इसके पास कितने डब्बे खाली हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, इसके पास छः बॉक्सेस खाली हैं, ठीक है। और देखो यहाँ पर जो कंपाउंड दिया है उसमें क्या है, क्रोमियम जो है वो छः एच टू ओ से बॉन्ड बना रहा है, यानी कि इसे छः डब्बे खाली चाहिए भी थे। तो ये क्या करेगा, ये दो डी एक एस और ये तीन पी, ये सारे हाइब्रिडाइज करके बना देंगे D two S P three hybrid orbitals, ठीक है। और ये D two S P three orbitals जो है ये एच टू के साथ बॉन्ड फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। तो अब इस बेसिस पर बताओ शेप क्या होगी, ठीक है। Coordination Number कितना है, सिक्स, क्योंकि ये छः एच टू ओ ओ के साथ कनेक्ट हो रहा है, तो यानी कि मेरा Coordination Number है सिक्स। मेरा हाइब्रिडाइजेशन क्या है, D two S P three, that is the hybridization, और इसका कॉरेस्पॉन्डिंग शेप क्या हो जाएगा, इसका कॉरेस्पॉन्डिंग शेप हो जाएगा ऑक्टाहेड्रल, ठीक है। ये किस तरीके का Complex है, मैंने बताया था। यहाँ पे देखो अंदर के डी ऑर्बिटल्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं, राइट, क्योंकि आउटर मोस्ट शेल तो n is equal to four के कॉरेस्पॉन्डिंग है, लेकिन डी ऑर्बिटल थ्री के कॉरेस्पॉन्डिंग वाले जो डब्बे हैं वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो यानी कि this is an inner orbital complex.
ये एक इंफॉर्मेशन मिली हमें। ओके, मैग्नेटिक बिहेवियर की अगर बात करें तो क्या इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है? साफ साफ दिख रहे हैं मैम, यहाँ पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो बस चुपचाप लिख दो कि ये पैरामैग्नेटिक है एंड यू आर डन। अब भाई Werner Theory के काफ़ी सारे लिमिटेशंस को तो ओवरकम कर लिया था वैलेंस बॉन्ड थ्योरी ने, लेकिन वैलेंस बॉन्ड थ्योरी में अभी भी कई लिमिटेशंस रह गए थे। पहला लिमिटेशन तो ये था कि इस थ्योरी में कई सारे अजम्पशंस थे। दूसरा ये था कि ये थ्योरी जो मैग्नेटिक डेटा देता था उसका कोई क्वांटिटेटिव इंटरप्रिटेशन नहीं दिया था इसने। जैसे कि इसने बोल दिया कि भाई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो ऐसा, नहीं है तो ऐसा, right, but there was no quantitative interpretation for the same. Coordination compounds जो है ये कलर एग्जिबिट करते हैं, लेकिन वैलेंस बॉन्ड थ्योरी इसके बारे में कुछ नहीं बता पाई। Coordination compounds के थर्मोडायनेमिक और काइनेटिक स्टेबिलिटीज के बारे में भी ये थ्योरी कुछ खास नहीं बता पाई। जिन Coordination compounds के Coordination Number 4 होते हैं उसमें टेट्राहेड्रल स्पेशियल अरेंजमेंट भी मिलता है और स्क्वायर प्लेनर अरेंजमेंट भी मिलता है। बट ये दो डिफरेंट सिचुएशन क्यों और कैसे होते हैं इसे बहुत डीप में ये थ्योरी नहीं समझा पाई थी। इतना ही नहीं, ये थ्योरी स्ट्रॉन्ग और वीक Ligands के बीच में किसी भी तरह का डिफरेंशिएशन नहीं कर पाई थी। फिर क्या था, आया अगला थ्योरी। तो फिलहाल जिस अगली थ्योरी की डिस्कशन हम करेंगे that is crystal field theory. तो बच्चों अब क्रिस्टल फील्ड थ्योरी को समझने के लिए उससे पहले हमें समझना होगा ऑर्बिटल्स के एनर्जी का एक बेसिक कॉन्सेप्ट, ठीक है। ये बात तो हमें पता है कि भाई सारे ऑर्बिटल्स की एनर्जीज अलग होती हैं, जैसे एस ऑर्बिटल्स की, पी ऑर्बिटल्स की, डी ऑर्बिटल्स की, इनकी सबकी एनर्जीज अलग-अलग होती हैं। अब डी ऑर्बिटल की अगर बात करें तो 5 डी ऑर्बिटल्स होते हैं और उन सब की एनर्जी सेम होती है, जैसे कि D X Y, D Y Z, D X Z, D X square minus Y square, D Z square. In fact अगर इन सारे डी ऑर्बिटल्स के स्ट्रक्चर को भी देखो तो आपको क्या दिखेगा कि D X Y, D Y Z, D X Z में जो लोब्स होते हैं वो कोऑर्डिनेट एक्सिस के बीच में लाई करते हैं, और वहीं दूसरी तरफ D X square minus Y square और डी जेड स्क्वायर के केस में जो लोब्स होते हैं वो कोऑर्डिनेट एक्सिस के अलोंग लाई करते हैं, ठीक है। ये स्ट्रक्चर को ध्यान रखना है दिमाग में, ठीक है, तो क्रिस्टल फील्ड थ्योरी ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगी, ठीक है। तो अब ये जो सारे डी ऑर्बिटल्स की एनर्जी सेम होती है इन्हें हम कहते हैं डीजनरेट ऑर्बिटल्स, और इस कॉन्सेप्ट को कहा जाता है डीजेनरेसी, ठीक है। अब इन सब की एनर्जी सेम तब तक रहती है जब तक इनके आसपास एक सिमेट्रिक फील्ड हो, ठीक है। मतलब ऐसे समझ लो, मान लो मैं ऐसे खड़ी हूँ, अब मुझे कोई इधर से खींच रहा है और मुझे उतनी ही जोर से कोई इधर से खींच रहा है, तो क्या होगा, मैं जैसे खड़ी हूँ मैं वैसे ही रहूंगी, मेरे पोजीशन में कोई चेंज नहीं आएगा। लेकिन मान लो कि कोई मुझे सिर्फ इधर ही से खींच रहा है, तो क्या होगा, मेरी पोजीशन शिफ्ट हो जाएगी, राइट। तो यहाँ भी कुछ ऐसा होता है कि अगर तो फील्ड सिमेट्रिकल है तब तो भाई ये सारे डीजेनरेट ही रहते हैं, इन सबकी एनर्जी जैसी है वैसी रहती है। लेकिन अगर एक एसिमेट्रिकल फील्ड कहीं से आ जाए तो क्या होता है कि इनकी डीजेनरेसी खत्म हो जाती है, ठीक है।
अब लिगैंड फील्ड थ्योरी ये कहता है कि लिगैंड के एंट्री होते ही, जैसे ही लिगैंड जो है Central atom को अटैक करता है तो उससे क्या हो जाता है, जो फील्ड जो है Central atom के अराउंड वो एसिमेट्रिक हो जाती है। उसकी वजह से क्या हो जाता है कि जो डी ऑर्बिटल्स की डीजनरेसी है वो ख़त्म हो जाती है, यानी कि जो डी के जो ये पांच डी ऑर्बिटल्स हैं इनके एनर्जीज अलग-अलग हो जाते हैं और डी ऑर्बिटल्स स्प्लिट कर जाते हैं, जिसे कहा जाता है स्प्लिटिंग ऑफ डी ऑर्बिटल्स। अब ये स्प्लिटिंग का पैटर्न कैसा होता है ये डिपेंड करता है कि क्रिस्टल फील्ड का नेचर कैसा है, ठीक है। तो मोर और लेस एक ओवरव्यू समझ में आया। तो चलो अब समझेंगे क्रिस्टल फील्ड थ्योरी में क्या होता है। अब क्रिस्टल फील्ड जो है ये ऑक्टाहेड्रल क्रिस्टल फील्ड हो सकती है, ये टेट्राहेड्रल क्रिस्टल फील्ड हो सकती है, और इसी क्रिस्टल फील्ड के नेचर के ऊपर डिपेंड करेगा कि डी ऑर्बिटल की स्प्लिटिंग कैसी होगी, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे ऑक्टाहेड्रल क्रिस्टल फील्ड की, ठीक है। ऑक्टाहेड्रल एंटिटीज के केस में क्या कहता है सीएफटी, तो सीएफटी को एक कहानी की तरह देखेंगे और बड़ा मजा आने वाला है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि भाई जो लिगैंड है ना, ये लिगैंड फील्ड थ्योरी है, तो मतलब लिगैंड जो है वो हमारे Central atom को अटैक करता है इस थ्योरी में, ठीक है। अब देखो दो चीज़ें हो सकती है, जैसे मान लो कि मैं यहाँ पे खड़ी हूँ, ठीक है। अब मेरा एक दुश्मन है जिसको देखते ही मुझे गुस्सा आता है बहुत ज़्यादा। अब अगर वो बिल्कुल मेरे ऐसे सामने आने लगेगा तो क्या होगा, मेरे और एनिमी के बीच में रिपल्शन बहुत ज़्यादा होगा, राइट। लेकिन मान लो अगर मैं यहाँ खड़ी हूँ और जो मेरा एनिमी है वो ऐसे चला गया इधर से इधर, तो उस केस में जो मेरे साथ उसका रिपल्शन होगा that will be less. Logical, make sense, okay. अब यहाँ भी कुछ ऐसा ही होता है। देखो जब लिगैंड जो है वो Central atom को अप्रोच करता है, ठीक है, तो लिगैंड के ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉन्स है, Central atom के ऑर्बिटल में भी इलेक्ट्रॉन्स है, तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के बीच में रिपल्शन होता है, ठीक है। अब ये रिपल्शन अधिक होता है अगर लिगैंड जिस एक्सिस में अटैक कर रहा है तुम्हारे ऑर्बिटल के लोब्स भी उसी एक्सिस में है, राइट, मतलब उसका मतलब एकदम बिल्कुल हेड ऑन वो मिल रहे हैं, एकदम आमने सामने हो रहे हैं, तो उस केस में रिपल्शन और ज़्यादा हो जाता है। रिपल्शन जब बहुत ज़्यादा हो जाता है तो एनर्जी लेवल ज़्यादा हो जाती है, ठीक है, ओके। अब देखो क्या होता है ऑक्टाहेड्रल के केस में। ऑक्टाहेड्रल के केस में जो लिगैंड होता है वो अटैक करता है Central atom को अलोंग द एक्सिस, ठीक है। तो डी के वो वाले ऑर्बिटल्स जिनके lobes along the axis lie करते हैं, कौन से वाले डी ऑर्बिटल्स हैं जिनके lobes along the axis lie करते हैं, जल्दी जल्दी सोचो, D x square minus y square and D z square. तो ये वाले जो ऑर्बिटल्स हैं इनके लिए क्या हो जाता है, रिपल्शन बहुत ज़्यादा होता है इस केस में, इस वजह से इनका जो एनर्जी लेवल है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है, करेक्ट। तो पहले सिचुएशन ऐसा था कि भाई डी के जो पांचों ऑर्बिटल्स थे सबकी एनर्जी सेम थी। अब क्या हुआ, इसमें से जो दो डी के ऑर्बिटल्स हैं इनकी एनर्जी लेवल ज़्यादा हो गई, जो बाकी तीन थे उनकी एनर्जी लेवल थोड़ी कम हो गई, क्योंकि ओवरऑल एनर्जी तो उतनी ही रहेगी। अगर तीन की बढ़ गई तो बाकी, अगर दो की बढ़ गई तो बाकी तीन की घटनी ही है, राइट। तो हुआ क्या एंड ऑफ द डे, पहले ये पांच थे, अब ये दो और पांच में स्प्लिट हो गए। This is called splitting of d orbitals, ठीक है।
ओके, तो अब मुझे मिला क्या ओवरऑल इस स्प्लिटिंग से? मुझे दो सेट मिल गए। एक ऊपर का सेट मिला which is higher energy set, जिसे कहा जाता है ईजी सेट। जो नीचे का लोअर एनर्जी वाला सेट है उसे कहा जाता है टी टू जी सेट। ठीक है, क्लियर है? तो बच्चों यहाँ पे हमने क्या देखा कि ये जो स्प्लिटिंग हुई डी ऑर्बिटल्स की, किसकी वजह से? Due to the presence of a ligand in a particular geometry, इसे हम कहते हैं क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग। तो यही है मेन क्रिस्टल फील्ड थ्योरी का कॉन्सेप्ट। ठीक है, अब ये जो स्प्लिटिंग हुई, ये जो दो लेवल्स पे ये स्प्लिट हो गए, इनके बीच का जो एनर्जी डिफरेंस है that is denoted by delta O, जहां पे जो सबस्क्रिप्ट ओ है दैट स्टैंड्स फॉर ऑक्टाहेड्रल। तो ये डेल्टा ओ जो है ये हमें बताता है magnitude of crystal field splitting. बहुत ध्यान से देखो क्या होता है, ये टोटल ईजी और टी टू जी के बीच का जो डिफरेंस है दैट इज डेल्टा ओ। ठीक है, अब ईजी का एनर्जी कितना बढ़ा, मतलब पहले जो था उससे ईजी का कितना बढ़ा, कितना बढ़ा होगा, जितना बाकी तीनों का घटा है, राइट। तो इसीलिए ईजी का जो बढ़ा है that is three by five of delta O, मतलब पूरा जो डेल्टा ओ जो एनर्जी डिफरेंस है उसमें से कितना, कितना हिस्सा ईजी का बढ़ा है, three by five of delta O, और कितना हिस्सा टी टू जी का घटा है that is two by five of delta O. ठीक है, अब आप सोचोगे कि मैम जो ईजी वाला लेवल है ना उसमें तो दो एनर्जी ऑर्बिटल्स है, दो ऑर्बिटल्स हैं, तो फिर उसका बढ़ा थ्री बाई फाइव क्यों है, टू बाई फाइव क्यों नहीं है? क्योंकि देखो वो जो दो ऑर्बिटल्स हैं उनका एनर्जी बढ़ा किसके वजह से, बाकी तीनों के घटने की वजह से, इसीलिए it is three by five delta O. ठीक उसी तरह जो तीनों का एनर्जी घटा वो किसकी वजह से घटा, क्योंकि बाकी दोनों का एनर्जी बढ़ा, तो इसीलिए that is two by five delta O. तो इस तरीके से इस टिप के साथ आप इसे याद रख सकते हो। ठीक है, तो कुल मिला के कहानी क्या हुई कि भाई डी ऑर्बिटल जो पहले डीजेनरेट थे वो अब स्प्लिट कर गए। क्यों स्प्लिट कर गए? In the presence of a ligand, इसे कहते हैं क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग। कितनी स्प्लिटिंग हुई ये कौन बताता है? Energy difference between the two levels, that is delta O. ठीक है, जो ऊपर वाले लेवल है उसकी कितनी बढ़ी, थ्री बाई फाइव डेल्टा ओ, जो नीचे वाला लेवल है यानी कि टी टू जी उसकी कितनी घटी, two by five delta O. देखो क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग के कॉन्सेप्ट के साथ साथ ही आ जाता है स्ट्रॉन्ग और वीक लिगैंड का कॉन्सेप्ट। ऐसा देखा गया एक्सपेरिमेंटली कि कुछ Ligands ऐसे होते हैं जो बहुत तगड़ी स्प्लिटिंग कराते हैं, मतलब उन Ligands के प्रेजेंस में जो स्प्लिटिंग है वो बहुत ज़्यादा होती है, यानी कि वो जो डेल्टा की जो वैल्यू है ना वो बहुत ज़्यादा होती है। दूसरी तरफ कुछ वैसे Ligands होते हैं जो बड़े वीक होते हैं, कमज़ोर से होते हैं, तो वो बहुत ज़्यादा स्प्लिटिंग नहीं करा पाते, थोड़ा सा स्प्लिटिंग कराते हैं तो डेल्टा की वैल्यू कम होती है। तो जो ज़्यादा स्प्लिटिंग कराते हैं उन्हें हम स्ट्रॉन्ग Ligands कहते हैं, जो कम स्प्लिटिंग कराते हैं उन्हें हम वीक Ligands कराते हैं। ठीक है, अब एक्सपेरिमेंटली एक सीरीज डिटरमाइन कराई गई कि भाई कौन सा लिगैंड का कितना स्ट्रेंथ है, ठीक है। तो वो सीरीज कुछ इस तरह से दिखती है और इसे हम कहते हैं स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज, ठीक है। तो अगर देखो इस सीरीज में जो शुरुआत के जो नाम है इनका ligand strength is very less, जैसे कि C L minus, F minus, जैसे कि I minus, B R minus, S C N minus, ये सारे वीक लिगैंड्स हैं। दूसरी तरफ अगर हम देखें C N minus, C O, ये सारे स्ट्रॉन्ग Ligands हैं। तो भाई अब हमने ये तो देख लिया कि डी ऑर्बिटल जो है ये अब दो लेवल में स्प्लिट हो चुके हैं, ठीक है। जो लोअर एनर्जी लेवल है that is T two G, जो हायर एनर्जी लेवल है that is E जी, ठीक है। अब देखना ये है कि डी ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन्स को हम किस ऑर्डर में असाइन करते हैं, कहाँ पे असाइन करते हैं, ठीक है। मान लो डी ऑर्बिटल का पहला इलेक्ट्रॉन आया, ये पहला इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा? ऑब्वियसली लोअर एनर्जी लेवल पे जाएगा, क्योंकि लोअर एनर्जी मतलब ज़्यादा स्टेबिलिटी और सब लोग स्टेबल होना चाहते हैं। तो पहला इलेक्ट्रॉन चुपचाप एक अच्छे बच्चे की तरह टी टू जी में चला जाएगा, चला गया, ओके। अब दूसरा इलेक्ट्रॉन आया, ये कहाँ जाएगा? ये भी टी टू जी में जाएगा, लेकिन टी टू जी में कहाँ जाएगा? उसी इलेक्ट्रॉन के साथ पेयर अप होगा या फिर अगले वाले बॉक्स में जाएगा? अगले वाले बॉक्स में जाएगा। क्यों? क्योंकि हुंड्स रूल ये कहता है, हुंड्स रूल हमने पहले ही पढ़ रखा है, इलेवेंथ क्लास में भी पढ़ा था, राइट। हुंड्स रूल ये कहता है कि भाई इलेक्ट्रॉन की जो फिलिंग है ना वो इस तरीके से होती है कि पहले सारे डब्बों में एक एक इलेक्ट्रॉन आता है, उसके बाद वापस से फर्स्ट वाले डब्बे से पेयरिंग अप शुरू होती है। तो यहाँ भी वैसे ही होगा। अब मान लो तीसरा इलेक्ट्रॉन आया, ये कहाँ जाएगा? ये वापस से टी टू जी में जाएगा, लेकिन तीसरे वाले डब्बे में जाएगा, चला गया। अब चौथा इलेक्ट्रॉन आया और यहीं पे आता है कहानी में ट्विस्ट। चौथा इलेक्ट्रॉन कहाँ जाए? इसके पास एक ऑप्शन है कि ये टी टू जी लेवल के पहले वाले डब्बे में पहले इलेक्ट्रॉन के साथ पेयर अप हो जाए, बट अगर वो पेयर अप होगा तो उसे क्या देना पड़ेगा? पेयरिंग एनर्जी देनी पड़ेगी। अब पेयर अप होने के लिए पेयरिंग एनर्जी तो देनी पड़ेगी, ठीक है। अब अगर वो सोचे कि नहीं मेरे को पेयरिंग एनर्जी देने का मन नहीं है, मेरे को पैसे खर्च करने का मन नहीं है, तो इसके पास दूसरा ऑप्शन है कि ये ईजी लेवल पे ना आके सीधा टी टू जी पे चला जाए, लेकिन टी टू जी जो है वो अपने आप में हायर एनर्जी लेवल है, तो उस हायर एनर्जी तक जाने के लिए उसे फिर से कुछ एनर्जी खर्च करनी पड़ेगी, राइट। तो मतलब पैसे का खर्च दोनों तरफ है, ठीक है। अब देखना यह है कि कहाँ पे उसका खर्चा कम है, जहाँ पे खर्चा कम है वो चुपचाप वहीं चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आता है एक इंटरेस्टिंग सा कॉन्सेप्ट। अब देखो, अगर वो पेयरिंग अप होना चाहेगा तो उसमें उसे क्या खर्च करना पड़ेगा? पेयरिंग एनर्जी। अगर वो ईजी वाले एनर्जी लेवल पे जाना चाहेगा तब उसे क्या खर्च करना पड़ेगा? Delta O, crystal field energy, right, crystal field splitting की जो एनर्जी है वो खर्च करना पड़ेगा।
तो बेसिकली इलेक्ट्रॉन, ये चौथा इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा ये डिपेंड करता है कि किसकी वैल्यू कम है, डेल्टा ओ की वैल्यू कम है या फिर पेयरिंग एनर्जी की वैल्यू कम है, ठीक है। जहां पे खर्चा कम ये वहीं चला जाएगा। तो अगर मान लो पेयरिंग एनर्जी की वैल्यू कम है तो उस केस में ये क्या करेगा, ये चुपचाप टी टू जी लेवल में जाके पेयर अप हो जाएगा। अगर डेल्टा ओ की वैल्यू कम है तो ये क्या करेगा, ये चुपचाप कूद के ई जी लेवल पे चला जाएगा, ठीक है। तो भाई अगर ये कूद के ई जी लेवल पे चला जाता है तो इसका कॉन्फ़िगरेशन कैसा दिखेगा, T two G three E G one, मतलब टी टू जी वाले लेवल पे तीन इलेक्ट्रॉन है और ई जी पे वन इलेक्ट्रॉन है। अगर ये कूद के नहीं जाता है, कब नहीं जाएगा, जब इसकी पेयरिंग एनर्जी डेल्टा ओ से कम होगी, राइट। तो वैसे केस में ये सोचेगा भाई पेयरिंग एनर्जी सस्ता पड़ रहा है तो चलो पेयर अप हो जाते हैं। तो वैसे केस में इसका कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा T two G four E G zero. तो ये दो सिचुएशन समझ में आ गया। अब इन दोनों सिचुएशन को दोबारा देखो। जिस सिचुएशन में डेल्टा ओ की वैल्यू ज़्यादा है, राइट, मतलब डेल्टा ओ ज़्यादा है, दोनों का एनर्जी गैप ज़्यादा है और पेयरिंग एनर्जी उसके मुकाबले कम है, वहाँ पे हमें क्या कॉन्फ़िगरेशन मिला था, वहाँ हमें मिला T two G four E G zero. तो ऐसा सिचुएशन किस तरह का Ligands क्रिएट करेगा, strong field ligands, strong ligands. क्यों? ऐसे केसेस में देखो डेल्टा ओ की वैल्यू ज़्यादा है, यानी कि स्प्लिटिंग बहुत ज़्यादा हो रही है। ज़्यादा स्प्लिटिंग कौन कराता है, स्ट्रॉन्ग फील्ड Ligands कराता है। और इस तरह के स्ट्रॉन्ग फील्ड Ligands कैसे कॉम्प्लेक्सेस बनाते हैं, low spin complexes. Low spin complexes क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पे पेयरिंग अप शुरू हो जा रही है, राइट, तो इन पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर कम मिलते हैं, तो इसीलिए यहाँ पे लो स्पिन कॉम्प्लेक्सेस बनेंगे। दूसरी तरफ जिस केस में पेयरिंग एनर्जी की वैल्यू ज़्यादा है कंपेयर टू डेल्टा ओ, इसका मतलब है डेल्टा ओ कम है, मतलब स्प्लिटिंग कम हो रही है, यानी कि यहाँ पे किस तरह के Ligands इन्वॉल्व है, वीक फील्ड Ligands इन्वॉल्व है। और ऐसे केस में होता क्या है, चूंकि डेल्टा ओ की वैल्यू कम है तो इलेक्ट्रॉन सोचता है कि भाई यही सस्ता पड़ रहा है तो चलो कूद पड़ते हैं, तो ये कूद के चले जाते हैं ईजी पे, तो वहां पर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाती है E G one T two G three, ठीक है। तो ऐसे केस में जो कॉम्प्लेक्सेस बनते हैं वो हाई स्पिन कॉम्प्लेक्सेस बनते हैं, क्योंकि हर जगह हमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मिलता है। तो अब हम देखेंगे crystal field theory in case of tetrahedral entities. मतलब मान लो कि जो हमारा क्रिस्टल फील्ड है वो टेट्राहेड्रल है, तो वैसे केस में स्प्लिटिंग कैसा होगा या कितना होगा, राइट। तो यहाँ पर सिचुएशन थोड़ा सा ट्विस्ट हो जाएगा। यहाँ पे क्या होगा, जो हमारा लिगैंड है ना, ये अटैक करेगा इन बिटवीन द एक्सिस, ठीक है। अब चूंकि ये अटैक कर रहा है इन बिटवीन द एक्सिस, तो सबसे ज्यादा रिपल्शन कौन एक्सपीरियंस करेगा, वो वाले डी ऑर्बिटल्स जिनके lobes in between the axis होते हैं। कौन से वाले होते हैं वो d orbitals, D X Y, D Y Z, D X Z, ठीक है। तो इस वजह से क्या होगा, चूंकि इनको ज्यादा रिपल्शन एक्सपीरियंस हो रहा है, इनकी एनर्जी लेवल बढ़ जाएगी, घट किसकी जाएगी, D X square minus Y square and D Z square की, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, जो डी ऑर्बिटल स्प्लिटिंग था वो इन्वर्ट हो गया, पहले जो नीचे था वो अब ऊपर आ गया, पहले जो ऊपर था वो अब नीचे आ गया, ठीक है।
दूसरी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर हम ये नोटिस करते हैं कि यहाँ पर जो स्प्लिटिंग होती है ना, ओवरऑल जो एनर्जी सेपरेशन होता है वो ऑक्टाहेड्रल के कंपैरिजन में कम होता है। ठीक है, ऑक्टाहेड्रल में जो एनर्जी सेपरेशन था दैट वाज डेल्टा ओ, यहाँ पे जो एनर्जी सेपरेशन है उसे हम डिनोट करते हैं डेल्टा टी से, जहाँ पे टी स्टैंड्स फॉर टेट्राहेड्रल। और ये पाया गया है कि delta T is equal to four by nine of delta O, which means delta T की जो वैल्यू है वो डेल्टा ओ से काफ़ी कम है। एक और इंटरेस्टिंग चीज़ जो यहाँ पर हम नोट करते हैं, जैसे ऑक्टाहेड्रल के केस में हमने क्या देखा था, जो नीचे वाला सेट था that was T two G, ऊपर वाला सेट था ई जी। अभी क्या हुआ, ये इन्वर्ट हो गया, तो ऑब्वियसली नीचे वाला क्या हो गया ई, ऊपर वाला हो गया टी टू। क्या आपने नोटिस किया कि दोनों जगह से जी गायब है? जी गायब क्यों है? Because G actually stands for Gerard. G एक जर्मन वर्ड से आया है जिसका मतलब होता है इवन, यानी कि same symmetry about the inversion centre. तो वो सिमेट्री टेट्राहेड्रल एंटिटीज के केस में नहीं होती है, जिसकी वजह से हमने वो जी सबस्क्रिप्ट का यूज नहीं किया है। अब बात करने वाले हैं हम about the colour in coordination compounds. Coordination compounds colour exhibit करते हैं, बट इसके बारे में वैलेंस बॉन्ड थ्योरी कुछ नहीं बता पाई थी, लेकिन क्रिस्टल फील्ड थ्योरी काफी कुछ बता पाई थी। क्या बता पाई थी देखते हैं चलो। तो ये जो coordination compounds कलर एग्जिबिट करता है, इसका रीजन होता है electron transition from D orbital to D orbital, मतलब डी डी इलेक्ट्रॉन ट्रांजिशन इसका कारण होता है। अब आप पूछोगे कि डी डी इलेक्ट्रॉन ट्रांजिशन ये होता क्या है? अब देखो, जब Ligands प्रेजेंट नहीं होते हैं, according to crystal field theory, अगर लिगैंड प्रेजेंट नहीं है तो डी ऑर्बिटल की स्प्लिटिंग नहीं होगी, और वैसे सिचुएशन में जो हमारा कंपाउंड है वो कलरलेस रहेगा। ठीक है, लेकिन जैसे ही लिगैंड आ जाता है पिक्चर में, आ जाता है सीन में, तो डी ऑर्बिटल की स्प्लिटिंग हो जाती है। मतलब डी ऑर्बिटल्स जो है वो दो सेट में डिवाइड हो जाते हैं, एक कम एनर्जी वाले, एक ज़्यादा एनर्जी वाले। ठीक है, उससे क्या होता है, उससे ये होता है कि मान लो कोई एक इलेक्ट्रॉन है जो ग्राउंड स्टेट में है, जो कम एनर्जी वाले डी ऑर्बिटल में है, उसे अगर कहीं से थोड़ी सी एनर्जी मिल जाती है तो ये कूद के एक्साइटेड स्टेट में पहुंच जाता है। कैसे पहुंचता है? क्योंकि जो एनर्जी से मिलती है उसमें से ये एक लैम्डा एब्जॉर्ब करता है, एक वेवलेंथ एब्जॉर्ब करता है, और उसको एब्जॉर्ब करते हुए ये एक्साइटेड स्टेट में कूद तो जाता है कूद कूद के, लेकिन एक्साइटेड स्टेट कभी भी स्टेबल नहीं होता है। तो क्या होता है, थोड़ी ही देर में ये वापस फॉल बैक करता है ग्राउंड स्टेट में। जब ये फॉल बैक करता है तो ये कुछ वेवलेंथ एमिट करता है, वो जो वेवलेंथ एमिट करता है उस वेवलेंथ के कॉरस्पॉन्डिंग कलर को ही हम देखते हैं इन दोज coordination compounds. तो जिन कलर्स की बात हम करते हैं coordination compounds में, वो कलर कहाँ से आता है? ये इलेक्ट्रॉन के कूदने से आता है। जब इलेक्ट्रॉन एक डी ऑर्बिटल से दूसरे डी ऑर्बिटल में कूदता है, उस दौरान ये कलर का सारा सिलसिला होता है।
ठीक है। और ये डी डी ट्रांजिशन कब हो पाएगा? जब डी ऑर्बिटल की स्प्लिटिंग होगी, वरना तो सारे डी ऑर्बिटल सेम एनर्जी के होते हैं, राइट। और इनकी स्प्लिटिंग कब होगा, हो पाएगी? जब लिगैंड प्रेजेंट होगा। So this is what exactly the crystal field theory explains for the colour of coordination compounds. अब एक एग्जाम्पल लेके समझेंगे। एग्जाम्पल के तौर पर लेते हैं ये coordination compound T I H two O whole six three plus, ठीक है। यहाँ पे Central atom क्या है? टी आई, टाइटेनियम। तो टी आई का जो कॉन्फ़िगरेशन होता है that is three D two four S two. Next हमें ये देखना है कि यहाँ पर इस पर्टिकुलर कंपाउंड में टी आई का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है। ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे निकालते हैं, सब लोग सीख गए हो, बहुत बढ़िया। तो हम नोटिस करते हैं कि यहाँ पर टी आई का ऑक्सीडेशन स्टेट है plus three. So T I three plus का कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा, फोर एस के दोनों इलेक्ट्रॉन को भगा दो, थ्री डी के एक इलेक्ट्रॉन को भगा दो, तो टी आई थ्री प्लस का आउटर कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा थ्री डी वन, ठीक है। मतलब कि थ्री डी ऑर्बिटल में एक ही इलेक्ट्रॉन है। ओके, बहुत बढ़िया। अब देखो क्रिस्टल फील्ड थ्योरी के अकॉर्डिंग यहाँ पर एच टू ओ क्या है, एच टू ओ लिगैंड है। तो एच टू ओ के प्रेजेंस में क्या हो जाएगा, डी ऑर्बिटल की स्प्लिटिंग हो जाएगी, ठीक है, हो गई। डी ऑर्बिटल की जब स्प्लिटिंग हो जाएगी तो क्या हो जाएगा, नीचे आ जाएगा टी टू जी, ऊपर चला जाएगा ई जी, ठीक है। अब ये थ्री डी वन मतलब डी में एक ही इलेक्ट्रॉन है, तो ये एक ही इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा, ऑब्वियसली टी टू जी में जाएगा, क्योंकि T two G lower energy orbital है, चला गया। अब इस इलेक्ट्रॉन के साथ सोचो क्या होगा, अगर इस इलेक्ट्रॉन को कहीं से थोड़ी सी भी एक्स्ट्रा एनर्जी मिल गई तो ये ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में चला जाएगा, यानी कि ग्राउंड स्टेट बोले तो इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या था, T two G one E G zero, और अगर एनर्जी मिलके एक्साइटेड स्टेट में चली गई तो एक्साइटेड स्टेट में इसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगी, T two G zero E G one, ठीक है। जैसे ही ये वहां चली गई तो क्या हुआ, इसने कुछ लैम्डा एब्जॉर्ब करके वहां पहुंचा, बट वो स्टेबल नहीं है, थोड़ी देर में वापस फॉल बैक किया, कुछ लैम्डा एमिट किया, और वही लैम्डा जो इसने एमिट किया उसका जो कॉरेस्पॉन्डिंग कलर था that was violet, and that is why ये जो कंपाउंड है, ये जो T I H two O whole whole six three plus है, this is violet in colour, ठीक है। अब मान लो कि मैंने बोला कि इस Complex में से अगर मैं वाटर हटा दूं, ये पूरा जो एच टू ओ है ना उसको मैं हटा दूं, तो इसका कलर क्या होगा, तो ये कलरलेस हो जाएगा, क्योंकि वाटर ही तो है यहाँ पे लिगैंड, और लिगैंड के प्रेजेंस में ही तो डी ऑर्बिटल की स्प्लिटिंग होती है। जब लिगैंड ही नहीं है तो डी ऑर्बिटल की स्प्लिटिंग ही नहीं होगी, जब स्प्लिटिंग ही नहीं होगी तो डी डी इलेक्ट्रॉन ट्रांजिशन होगा ही नहीं, तो कलर कहाँ से आएगा। तो इसीलिए T I H two O whole six three plus में से अगर हम वाटर रिमूव कर देंगे तो this will make it colourless. अब यहाँ पर आता है एक छोटा सा कॉन्सेप्ट कि ये जो coordination compounds कलर दिखाते हैं, ये कौन सा कलर दिखाते हैं? बेसिकली ये जो वेवलेंथ एब्जॉर्ब करते हैं उसका जो कॉम्प्लीमेंट्री कलर है वो कलर ये शो करते हैं, ठीक है। मतलब जो वेवलेंथ एब्जॉर्ब किया, let us say that wavelength is for red for example, ठीक है, तो जो रेड का कॉम्प्लीमेंट्री कलर है, रेड का complementary colour could be green, तो ये जो कंपाउंड होगा ये हमें ग्रीन दिखेगा, ठीक है। अब आप पूछोगे कि मैम कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स मतलब क्या होता है? Complementary colours are like contrast colours, ठीक है, दोनों एक दूसरे के बिल्कुल कॉन्ट्रास्ट है। कॉन्ट्रास्ट का मतलब क्या होता है? मतलब इन दोनों कलर्स को अगर आप मिक्स करोगे तो ये एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल आउट कर देंगे। दोनों को मिक्स करने पे आपको या तो वाइट मिलेगा नहीं तो ब्लैक मिलेगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल रेड और ग्रीन ये दोनों कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स हैं। For example violet and yellow ये कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स हैं। फॉर एग्जाम्पल ब्लू ऑरेंज ये कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप अगर इस डायग्राम को देखो तो यहाँ पे आपको जो कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स हैं वो एक दूसरे के ऑपोजिट में दिख रहे हैं। तो कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स एक दूसरे के मतलब स्ट्रॉन्गेस्ट कॉन्ट्रास्ट होते हैं, ठीक है। ओके, तो बात समझ में आ गई कलर क्यों होता है वो भी समझ में आ गया, और कौन सा वाला कलर होता है वो भी समझ में आ गया, है ना। अब बच्चों इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है कि क्रिस्टल फील्ड थ्योरी जो है इसने काफ़ी सारी चीज़ों को एक्सप्लेन किया, काफ़ी सारी वैलेंस बॉन्ड थ्योरी को जो लिमिटेशंस है उनको भी ओवरकम किया। लेकिन क्या है ना, सब में कुछ ना कुछ खामियां रह ही जाती हैं। तो क्रिस्टल फील्ड थ्योरी की भी अपनी कुछ लिमिटेशंस रही। जैसे एक पहला लिमिटेशन तो ये था कि क्रिस्टल फील्ड थ्योरी के जो भी एजाम्पशंस और इसकी जो भी थ्योरी थी उसके हिसाब से ऐसा लगा कि जो एनायोनिक Ligands हैं, मतलब जो नेगेटिवली चार्ज्ड Ligands हैं, ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग Ligands की तरह बिहेव करेंगे। बट जब हमने एक्सपेरिमेंटली डिटरमिन्ड स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज को देखा तो वहाँ पे हमने देखा कि आई माइनस, बी आर माइनस ये सारे वीक Ligands थे, राइट। तो ये एक पहला लिमिटेशन था। दूसरा लिमिटेशन ये था कि जो Central atom और लिगैंड के बीच की जो बॉन्डिंग है उस बॉन्डिंग के कोवेलेंट कैरेक्टर के बारे में ये थ्योरी बिल्कुल भी जिक्र नहीं करता है और ना ही उसको अकाउंट में लेता है। तो भाई coordination compounds के बारे में इतना कुछ पढ़ा, शुरुआत में ही बताया था कि ये काफ़ी यूजफुल होते हैं, जैसे कि हमारे बायोलॉजिकल सिस्टम्स में कई ऐसे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जैसे कि क्लोरोफिल, जैसे कि हीमोग्लोबिन, जैसे कि विटामिन बी ट्वेल्व, ये सारे coordination compounds हैं। इतना ही नहीं, इंडस्ट्रियल पर्पसेस में ये बहुत ही अच्छे कैटलिस्ट्स की तरह भी यूज आते हैं। मेडिसिनल इंडस्ट्री में, फोटोग्राफिक इंडस्ट्री में, इन सब जगहों में भी इसका काफ़ी ज़्यादा एप्लीकेशन पाया जाता है। कई और प्रोसेसेस में coordination compounds का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल होता है, जैसे कि वाटर के हार्डनेस का एस्टिमेशन प्रोसेस, जैसे कि मेटल के एक्सट्रैक्शन का प्रोसेस। तो कुल मिला के जो हमारे coordination compounds हैं ये बड़े काम की चीज़ है, तभी तो हमने इतना समय लगाया इन्हें समझने के लिए। तो बच्चा पार्टी, इसी के साथ हम आ पहुंचे हैं इस वीडियो के एंड तक, और मुझे पूरी उम्मीद है कि इस पूरे वीडियो को देखकर coordination compounds के कॉन्सेप्ट्स हुए होंगे क्रिस्टल क्लियर, और अगर ऐसा हुआ है तो कमेंट्स में जरूर लिख के बताना कि कॉन्सेप्ट हुआ क्रिस्टल क्लियर। मैं जल्दी ही मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, एक और धमाकेदार कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए stay home, stay safe, take care, bye bye.